तीसरा भाग एक तुफान की आगाही कुटुम के साथ यह मेरी पहली समुद्री आत्रा थी. मैंने कितनी बार ही लिखा है कि हिंदु समाज में ब्याह बच्पन में होने के कारण और मध्यम श्रेणी के लोगों में पती के प्राया साक्षर होने और पत्नी के प्राया निरक्षर होने के कारण पती-पत्नी के जीवन में अंतर रहता है और पती को पत्नी का शिक्षक बनना पड़ता है. मुझे अपनी धर्म पत्नी और बालकों की वेश-भूशा की, खाने-पीने की और बोल-चाल की संभाल रखनी होती थी. मुझे उन्हें रीति रिवाज सिखाने होते थे. उन दिनों की कितनी बातों की याद मुझे आज भी हसाती है. हिंदू पत्नी पती प्रायानता में अपने धर्म की पराकाष्ठा मानती है हिंदू पती अपने को पत्नी का ईश्वर मानता है इसलिए पत्नी को पती जैसा नचाए वैसा नाचना होता है जिस समय की बात लिख रहा हूँ उस समय मैं मानता था कि सब भिमाने जाने के लिए हमारी बाहरी आचार व्यवहार यथा संभव यूरोपियनों से मिलता जुलता होना चाहिए ऐसा करने से ही लोगों पर प्रभाव पड़ता है और बिना प्रभाव पड़े देश सेवा नहीं हो सकती इस कारण पत्मी की और बच्चों की वेश भूशा मैंने ही पसंद की इस्तरी बच्चों का परिचाय काठियावारी बनियों के बच्चों के रूप में कराना मुझे कैसे अच्छा लगता भारतियों में पार्सी अधिक से अधिक सुदरे हुए माने जाते थे अतेव जहां यूरोपियन पोशाक का अनुकरन करना अनुचित प्रतीत हुआ वहां पारसी पोशाक अपनाई पत्मी के लिए साड़ियां पारसी बहनों के ढंकी खरीदी बच्चों के लिए पारसी कोट पतलून खरीदे सबके लिए भूट और मोजे तो जरूर थे ही पत्मी और बच्चों को दोनों चीजें कई महीने तक पसंद नहीं पड़ी जूते काटते, मोजे बद्बू करते, पैर सूच जाते लेकिन इस सारी अर्चनों के जवाब मेरे पास तयार थे उत्तर की योगिता की अपेक्षा आज्या का बल अधिक था ही इसलिए पत्नी और बालकों में पोशाक के फेर बदल को लाचारी से स्विकार किया गया उतनी ही लाचारी और उससे भी अधिक अरुची से खाने में उन्होंने छुरी काटे का उप्योग किया बाद में जब मोह दूर हुआ तो फिर से बूट मोजे छोरी काटे इत्यादी का त्यादी का त्याद किया शुरू में जिस तरह से ये परिवर्तन दुख दायक थे उसी तरह आदत पढ़ने के बाद उनका त्याद भी कश्ट प्रद था पर आज मैं देखता हूँ कि हम सब सुधारों की केंचल उतार कर हलके हो गए हैं इसी स्टीमर में दूसरे कुछ रिष्टदार और जान पहचान वाले भी थे मैं उनसे और डेक के दूसरे यात्रियों से भी खूब मिलता जुलता रहता था क्योंकि स्टीमर मेरे मुवक्किल और मित्र का था इसलिए घर कासा लगता था और मैं हर जगा आजादी से घूम फिर सकता था स्टीमर दूसरे बंदरगाह पर ठैरे बिना सीधा नेटॉल पहुँचने वाला था इसके लिए केवल अठारा दिन की यात्रा थी हमारे पहुचने में 3-4 दिन बाकी थे कि इतने में समुद्र में भारी तूफान उठा मानो वह हमारे पहुचते ही उठने वाले तूफान की हमें चेतावनी दे रहा हो इस दक्षणी प्रदेश में दिसंबर का महीना गर्मी और वर्षा का होता है इसलिए दक्षणी समुद्र में इन दिनों छोटे मूटे तूफान तो उठते ही रहते हैं लेकिन यह तूफान जोर का था और इतनी देड तक रहा कि यात्री घबरा उठे यह द्रश भव्य था दुख में सब एक हो गए, सारे भेदभाव मिट गए इश्वर को हिर्दय पूर्वक याद करने लगे हिंदू मुसल्मान सब साथ मिलकर भगवान का इसमरण करने लगे कुछ लोगों ने मनौतियां मानी कप्तान भी यात्रियों से मिला जुला और सब को आश्वासन देते हुए बोला यद्यपी यह तुफान बहुत जोर का माना जा सकता है तो भी इससे कहीं जादा जोर के तुफानों का मैंने स्वयम अनुभव किया है स्टीमर मजबूत हो तो वह अचानक डूपता नहीं इस प्रकार उसने यात्रियों को बहुत कुछ समझाया पर इससे उन्हें तसल्ली न हुई स्टीमर में से ऐसी आवाजें होती थी मानों अभी कहीं से तूट जाएगा अभी कहीं छेद हो जाएगा जब वह हिचकोले खाता तो ऐसा लगता मानों अभी उलट जाएगा डेक पर तो कोई कैसे रही सकता था सबके मुझे से एक ही बात सुनाई पड़ती थी भगवान जैसा रखे वैसा रहना होगा जहां तक मुझे याद है इस चिंता में 24 घंटे बीते होंगे आखिर बादल बिखरे सूर नारायान ने दर्शन दिये कप्तान ने कहा तूफान चला गया है लोगों के चेहरों से चिंता दूर हुई और उसी के साथ इश्वर भी लुप्त हो गया लोग मौत का डर भूल गया और ततकाल ही गाना बजाना तथा खाना पीना शुरू हो गया माया का आवरण फिर छा गया लोग नमास पढ़ते और भजन भी गाते पर तूफान के समय उनमें जो गंभीरता दिख पड़ी वह चली गई थी पर इस तूफान में मुझे यात्रियों के साथ ओत प्रोद कर दिया था कहा जा सकता है कि मुझे तूफान का डर ना था अथवा कम से कम था लगभग ऐसे ही तूफान का अनुभव मैं पहले कर चुका था मुझे न समुद्र लगता था न चक्कर आते थे इसलिए मैं निर्भय होकर घूम रहा था उन्हें हिम्मत बधा रहा था और कप्तान की भविशिवानियां उन्हें सुनाता रहता था यसने गाठ मेरे लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हुई हमने 18 या 19 दिसंबर को डर्बन में लंगर डाला नादरी भी उसी दिन पहुँचा पर वास्तविक तूफान का अनुभव तो अभी होना बागी था दो तूफान 18 दिसंबर के आज पास दोनों स्टीमरों ने लंगर डाले दक्षिन अफ्रीका के बंदर गाहों में यात्रियों के स्वास्त की पूरी जांच की जाती है यदि किसी को छूत वाली बिमारी हुई तो स्टीमर को सूतक क्वारंटीन में रखा जाता है हमारे बंबई छोड़ते समय वहां प्लेग की शिकायत की थी इसलिए हमें इस बात का डर जरूर था कि सूतक की कुछ बाधा होगी बंदर में लंगर डालने के बाद स्टीमर को सबसे पहले पीला जंडा फैराना होता है डॉक्टरी जाँच के बाद डॉक्टर के मुक्ती देने पर पीला जंडा उतरता है और फिर यात्रियों के रिष्टेदारों आधी को स्टीमर पर आने की इजाज़त मिलती है तद अनुसार हमारे स्टीमर पर भी पीला जंडा फैरा रहा था डॉक्टर आय जाच करके उन्होंने पांच दिन का सूतक घोशित किया क्योंकि उनकी धारणा थी कि प्लेक के किटारूं 23 दिन तक जिंदा रहते हैं इसलिए उन्होंने ऐसा आदेश दिया कि बंबई छोड़ने के बाद 23 दिन की अवधी पूरी होने तक स्टीमरों को सूतक में रखा जाए पर इस सूतक की आग्या हे तू केवल स्वास्थ रक्षा न थी डर्बन के गोरे नागरिक हमें उल्टे पैरों लोटा देने का जो आंदोलन कर रहे थे वह भी इस आग्या के मूल में एक कारण था दादा अब्दुल्ला की तरफ से हमें शहर में चल रहे इस आंदोलन की खबरें मिलती रहती थी गोरे लोग एक के बाद दूसरी विराट सभाएं कर रहे थे दादा अब्दुल्ला के नाम धंकियां भेजते थे उन्हें लालच भी देते थे अगर दादा अब्दुल्ला दोनों स्टीमरों को वापस ले जाएं तो गोरे नुकसान की भरपाई करने को तयार थे इस प्रकार डर्बन में द्वन्द युद्ध छड़ गया एक और मुठी भर गरीब हिंदुस्तानी और उनके गिने चुने अंग्रेजी मित्र थे मिस्टर गेरी एसकंब ने जो मंत्री मंडल में थे और उसके करता धरता थे इन गोरों की सभा में प्रकाट रूप से हिस्ता लिया था मतलब यह कि हमारी सूतक केवल स्वास्त रक्षा के नियमों के कारण ही न थी उसका हेत्व किसी भी तरह एजेंट को या यात्रियों को दबा कर हमें वापस भेजना था एजेंट को तो धमगी मिली रही थी अब हमारे नाम भी आने लगी अगर तुम वापस ना गए तो तुम्हें समुद्र में डुबो दिया जाएगा लोट जाओ तो लोटने का भाड़ा भी शायद मिल जाए मैं यात्रियों के बीच खूब घूमा फिरा उन्हें धीरज बंधाया नादरी के यात्रियों को भी धीरज से काम लेने के संदेश भेजे यात्री शांत रहे और उन्होंने हिम्मत का परिचे दिया यात्रियों के मरोरंजन के लिए इस टीमरों पर खेलों का प्रबंध किया गया था बड़े दिन का तेवहार आया कप्तान ने उस दिन पहले दर्जे के यात्रियों को पश्चिमी सभ्यता पर भाशण किया मैं जानता था कि या अफसर गंभीर भाशण का नहीं होता पर मैं दूसरा कोई भाशण दे ही नहीं सकता था मैं आनंद में सम्मिलित हुआ पर मेरा दिल तो डर्बन में चल रही लड़ाई में ही लगा हुआ था क्योंकि इस हमले में मध्य बिंदू मैं था मुझ पर दो आरोब थे मैंने हिंदुस्तान में निटाल वासी गोरों की अनुचित निंदा की थी मैं निटाल को हिंदुस्तानियों से भर देना चाहता था और इसलिए खासकर निटाल में बसाने के लिए हिंदुस्तानियों को कुरलैंड और नादरी में भर कर लाया था मुझे अपनी जिम्मेदारी का खयाल था मेरे कारण दादा अब्दुल्ला भारी नुकसान में पड़ गए थे यात्रियों के प्राण संकट में थे और अपने परिवार को साथ लाकर मैंने उसे भी दुख में डाल दिया था पर मैं सोयम बिलकुल निर्दोश था मैंने किसी को निटाल आने के लिए ललचाया नहीं था नादरी के यात्रियों को मैं पहचानता भी न था कुर्लैंड में अपने दो-तीन रिष्टेदारों को छोड़ कर बाकी के सैकड़ों यात्रियों के नाम-धाम तक मैं न जानता था मैंने हिंदुस्तान में निटाल के अंग्रेजों के विशय में ऐसा एक भी शब्द नहीं कहा जो निटाल में कह चुका था जो कुछ मैंने कहा था उसके लिए मेरे पास काफी प्रमाण थे अतेव निटाल के अंग्रेज जिस सब्धिता की उपज थे जिसके प्रतिनिधी और हिमायती थे उस सब्धिता के प्रती मेरे मन में खेद उत्पन हुआ मैं उसी का विचार करता रहता था इसलिए इस छोटी सब्धा के सामने मैंने अपने वे ही विचार रखे और शोता वर्ग ने उन्हें सहन कर लिया जिस भाव से मैंने उन्हें रखा कप्तान आदी ने उसी भाव में उन्हें ग्रहन किया उन्हें विचारों से उनके जीवन में कोई फेरफार हुआ या नहीं सो मैं नहीं जानता पर कप्तान और दूसरे अधिकारियों के साथ पश्चिमी सभ्यता के विशय में मेरी बातें खूब हुई मैंने पश्चिमी सभ्यता को प्रधान तया अहिंसक बतलाया और पूर्व की सभ्यता को अहिंसक प्रश्चिकरताओं ने मेरे सिध्धान्त मुझी पर लागू किये बहुत करके कप्तान नहीं पूछा गोरे जैसी धमकी दे रहे हैं उसी के अनुसार वियात को चोट पहुचाएं तो आप अहिंसा के अपने सिध्धान्त पर किस तरह अमल करेंगे मैंने जवाब दिया मुझे आशा है कि उन्हें माफ कर देने की और मुकदमा ना चलाने की हिम्मत और बुद्धी ईश्वर मुझे देगा आज भी मुझे उन पर रोश नहीं है उनके अज्यान उनकी संकुचित द्रिष्टी के लिए मुझे खेद होता है मैं समझता हूँ कि वे जो कह रहे हैं और कर रहे हैं वे उचित है ऐसा वे शुद्ध भाव से मानते हैं अतेव मेरे लिए रोश का कोई कारण नहीं है पूछने वाला हसा शायद मेरी बाद पर उसे विश्वास नहीं हुआ इस प्रकार हमारे दिन बीटते गए और लंबे होते गए सूतक समाप्त करने की अवधी अंत तक निश्चित नहीं हुई इस विभाग के अधिकारी से पूछने पर वा कहता यह मेरी शक्ती से बाहर है सरकार आदेश दे तो मैं आप लोगों को उतरने की इजाज़त दे दू अंत में यात्रियों को और मुझे अल्टिमेटम मिले दोनों को धमकी दी गई कि तुम्हारी जान खत्रे में है दोनों ने निटाल के बंदर पर उतरने के अपने अधिकार के विशे में लिखा और अपना निश्चय गोशित किया कि कैसा भी संकट क्यों न हो हम अपने इस अधिकार पर डटे रहेंगे आखिर तेशमें दिन अर्थाथ 13 जन्वरी 1897 के दिन स्टीमरों को मुक्ती मिली और यात्रियों को उतरने का आदेश मिला तीन कसवटी जहाज धक्के पर लगा यात्री उत्रे पर मेरे बारे में मिस्टर एसकंब ने कप्तान से कहलाया था गांधी को और उसके परिवार को शाम को उतारियेगा उसके विर्द गोरे बहुत उत्तेजित हो गए हैं और उनके प्राण संकट में है पोर्ट सुपरिंटेंडेंडेंट मिस्टर टेटम उन्हें शाम को अपने साथ ले जाएंगे कप्तान ने मुझे इस संदेश की खबर दी मैंने तद अनुसार चलना स्विकार किया लेकिन इस संदेश को मिले आधा घंटा भी न हुआ था कि इतने में मिस्टर लाटन आये और कप्तान से मिलकर बोले यदि मिस्टर गांधी मेरे साथ चलें तो मैं उन्हें अपनी जिम्मेदारी पर ले जाना चाहता हूँ स्टीमर के एजेंट के वकील के नाते मैं आप से कहता हूँ कि मिस्टर गांधी के बारे में जो संदेश आपको मिला है उसके बंधन से आप मुक्त है इस प्रकार कप्तान से बाचीत करके वे मेरे पास आए और मुझ से कुछ इस मतलब की बाते कहीं आपको जीवन का डर ना हो तो मैं चाहता हूँ कि श्रिमती गांधी और बच्चे गाड़ी में रुस्तम जी सेट के घर जाए और आप तथा में आम रास्ते से पैदल चले मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि आप अंधेरा होने पर चुपचाप शहर दाखिल हो मेरा ख्याल है कि आपका बाल भी बांका ना होगा अब तो सब कुछ शान्त है गोरे सब तितर वितर हो गए है पर कुछ भी क्यों ना हो मेरी राय है कि आपको छीपे तोर पर शहर में कभी ना जाना चाहिए मैं सहमत हो गया मेरी धरमपत्नी और बच्चे गाड़ी में बैठ कर रुस्तम जी सेट के घर सही सलामत पहुँच गया कप्तान की अनुमति लेकर मैं मिस्टर लाटन के साथ उत्रा रुस्तम जी सेट का घर वहां से लगभग दो मील दूर था जैसे ही हम जहाज से उत्रे कुछ लड़कों ने मुझे पहचान लिया और वे गांधी गांधी चिलाने लगे तुरंधी कुछ लोग इखटा हो गए और चिलाहट बढ़ गई मिस्टर लाटन ने देखा कि भीर बढ़ जाएगी इसलिए उन्होंने रिक्षा मंगवाया मुझे उसमें बैठना कभी अच्छा न लगता था उस पर सवार होने का मुझे या पहला ही अनुभव होने जा रहा था पर लड़के क्यों बैठने देते उन्होंने रिक्षे वाले को धंकाया और वह भाग खड़ा हुआ हम आगे बढ़े भीड भी बढ़ती गई खासी भीड जमा हो गई सबसे पहले तो भीड वालों ने मुझे मिस्टर लाटन से अलग कर दिया फिर मुझ पर कंकरों और सड़े अंडों की वर्षा शुरू हुई किसी ने मेरी पगड़ी उचाल कर फेंग दी फिर लातें शुरू हुई मुझे घश आ गया मैंने पास के घर की जाली पकड़ ली और दम लिया वहां खड़ा रहना तो संभव ही न था तमाचे पढ़ने लगे इतने में पुलिस अधिकारी की इस्त्री जो मुझे पहचानती थी रास्ते से गुजरी मुझे देखते ही वह मेरी बगल में आकर खड़ी हो गई और धूप के न रहते भी उसने अपनी छत्री खोल ली इससे भीड कुछ नरम पड़ी अब मुझे पर प्रहार करने हो तो मिस अलेक्जैंडर को बचा कर ही किये जा सकते थे इस बीच मुझे पर मार पड़ते देख कर कोई हिंदुस्तानी नौजवान पुलिस थाने पर दोड़ गया सुपरिंटेंडन्ट एलेक्जैंडर ने एक टुकडी मुझे घेर कर बचा लेने के लिए भेजी वह समय पर पहुँची मेरा रास्ता पुलिस थाने के पास ही होकर जाता था सुपरिंटेंडन्ट ने मुझे थाने में आश्रे लेने की सलाह दी मैंने इनकार किया और कहा जब लोगों को अपनी भूल मालूम हो जाएगी तो वे शान्त हो जाएंगे मुझे उनकी न्याय बुद्धी पर विश्वास है पुलिस के दस्ते के साथ मैं सही सलामत पारसी रुस्तम जी के घर पहुँचा मेरी पीठ पर छिपी मार पड़ी थी एक जगा थोड़ा खून निकलाया था स्टीमर के डॉक्टर दादा बरजोर वहीं मौझूद थे उन्होंने मेरी अच्छी सेवा शुश्रुशा की यो भीतर शान्ती थी पर बाहर गोरों ने घर को घेर लिया शाम हो चुकी थी अंधेरा हो चला था बाहर हजारों लोग तीखी आवाज में शोर कर रहे थे और गांधी को हमें सौंप दो की पुकार मचा रहे थे परिस्थिती का हयाल करके सुपरिंटेंडेंडन्ट एलेक्जैंडर वहां पहुँच गये और भीड को धमकी से नहीं बलकि उसका मन बहला कर वश में रख रहे थे फिर भी वे निश्चिन तो नहीं थे उन्होंने मुझे इस आशय का संदेशा भेजा यदि आप अपने मित्र के मकान, माल असबाब और अपने बाल बच्चों को बचाना चाहते हो तो जिस तरह मैं कहूं उस तरह आपको इस घर से छीपे तोर पर निकल जाना चाहिए एक ही दिन में मुझे एक दूसरे के विरुद्ध दो काम करने का प्रसंग आया जब प्राणों का भै केवल कालपनिक प्रतीत होता था तब मिस्टर लाटन ने मुझे प्रकट रूप से बाहर निकलने की सलाह दी और मैंने उसे मान लिया जब संकट प्रत्यक्ष मेरे सामने आकर खड़ा हो गया तब दूसरे मित्र ने इस से उल्टी सलाह दी और मैंने उसे भी मान लिया कौन कह सकता है कि मैं अपने प्राणों के संकट से डरा या मित्र के जानमाल की जोखिम से अथ्वा अपने परिवाल की प्राणहानी से या तीनों से। अमुक प्रसंग में अमुक मनुष्य क्या करेगा यह निश्चय पुर्वक कहा ही नहीं जा सकता। इसी तरह हम यह भी देख सकते हैं कि मनुष्य के बाहरी आचरन से उसके गुणों की जो परीक्षा की जाती है वह अधूरी और अनुमात्र मात्र होती है। और उपर से मदरासी तर्ज का बड़ा साफा बांधा। साथ में खुफिया पुलिस के दो जवान थे। उन में से एक ने हिंदुस्तानी व्यापारी की पुशाक पहनी और अपना चेहरा हिंदुस्तानी की तरह रंग लिया। दूसरे ने क्या पहना सो मैं भूल गया। हम बगल की गली में होकर पडोस की दुकान में पहुँचे और गोदाम में लगी हुई बोरो की थप्पियों को अंधेरे में लांगते हुए। दुकान के दरवाजे से भीड में घुश कर आगे निकल गए। गली के नुकल पर गाड़ी खड़ी थी। उसमें बैठ कर अब मुझे उसी थाने में ले गए जिसमें आश्रे लेने की सला सुपरिंटेंडेंडेंट अलेक्जेंडर ने पहले दी थी। मैंने सुपरिंटेंडेंडेंडेंडर और खुफिया पुलिस के अधिकारियों को धन्यवाद दिया। इस परकार जब एक तरफ से मुझे ले जाया जा रहा था तब दूसरी तरफ सुपरिंटेंडेंडेंडेंडेंडर भीड से गाना गवा रहे थे। उस गीत का अनुआ दिया है चलो हम गांदी को फांसी पर लटका दे। इमली के उस पेड़ पर फांसी लटका दे। जब सुपरिंटेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें अगर आप गांधी को ढून निकालें तो मैं उसे आपके हवाले कर दूंगा न ढून सके तो आपको विखर जाना होगा मुझे विश्वास तो है ही कि आप पार्सी रुस्तम जी का मकान हरगिस नहीं जलाएंगे और न गांधी के इस्त्री वच्चों को कष्ट पहुचाएंगे भीड ने प्रत्रीधी नियूप्त किये उन्होंने तलाशी के बाद उसे निराशा जनक समाचार सुनाए जब सुपरिंटेंडेंट अलेक्जैंडर की सूजबूज और चतुराई की प्रशंसा करते हुए मन ही मन कुछ गुस्सा होते हुए बिखर गए उस समय के उपनिवेश मंत्री त्वरगी मिस्टर चैंबर लेन ने तार द्वारा सूचित किया कि मुझ पर हमला करने वालों पर मुकदमा चलाया जाए और मुझे नयाय दिलाया जाए मिस्टर असकंब ने मुझे अपने पास बुलाया मुझे पहुँची हुई चोट के लिए खेद प्रकट करते हुए उन्होंने कहा आप ये तो मानेंगे ही नहीं कि आपका बाल भी बांका हो तो मुझे उससे कभी खुशी नहीं हो सकती आपने मिस्टर लाटन की सलाह मान कर तुरंट उतर जाने का साहस किया आपको ऐसा करने का हक था पर आपने मेरे संदेश को मान लिया होता तो ये दुखत घटना घटती ही नहीं अब अगर हमला करने वालों को पहचान सकें तो मैं उन्हें गिरफतार करवाने और उन पर मुकदमा चलाने को तयार हूँ मिस्टर चैंबरलेन भी यही चाहते हैं मैंने जवाब दिया मुझे किसी पर मुकदमा नहीं चलाना है संभव है हमला करने वालों में से एक दो को मैं पहचान लू पर उन्हें सजा दिलाने से मुझे क्या लाभ होगा फिर मैं हमला करने वालों को दोशी भी नहीं मानता उन्हें तो यह कहा गया है कि मैंने हिंदुस्तान में अतिश्योक्ति पूर्ण बाते कह कर नेटाल के गोरों को बदनाम किया है वे इस बात को मान कर गुस्सा हो तो इसमें आश्यर क्या है दोश तो बड़ों का और मुझे कहने की इजाज़त दें तो आपका माना जाना चाहिए आप लोगों को सही रास्ता दिखा सकते थे पर आपने माना और कलपना कर ली कि मैंने अतिश्योक्ति की होगी मुझे किसी पर मुकदमा नहीं चलाना है जब वस्तुस्तिती प्रकट होगी और लोगों को पता चलेगा तो वे खुद पच्चताएंगे तो आप मुझे ये बात लिख कर देंगे मुझे मिस्टर चैंबर लेन को इस आशर का तार भेजना पड़ेगा मैं नहीं चाहता कि आप जल्दी में कुछ लिख कर दें पड़ेगी मैंने जवाब दिया इस विशय में मेरे विचार पक्के हो चुके हैं या निश्चे समझ ये कि मुझे किसी पर मुकदमा नहीं चलाना है इसलिए मैं आपको यही लिख कर देना चाहता हूँ या कहकर मैंने आवश्यक पत्र लिख कर दे दिया हमले के दो एक दिन बाद जब मैं मिस्टर एसकम से मिलने गया तब मैं पुलिस थाने में ही था रक्षा के लिए मेरे साथ दो एक सिपाही रहते थे पर दरसल जब मुझे मिस्टर एसकम के पास ले जाया गया तब रक्षा की आवशकता रही नहीं थी जिस दिन मैं जहाज से उत्रा उसी दिन अर्थात पीला जंडा उतरने के बाद तुरंत नेटाल एडवर्टाइजर नामक पत्र का प्रतिनिधी मुझसे मिल गया था उसने मुझसे कई प्रशन पूचे थे और उनके उत्तर में मैं प्रत्यक आरोप का पूरा पूरा जवाब दे सका था सर्फिरोश शा मेता के प्रताब से उस समय मैंने हिंदुस्तान में एक भी भाषण बिना लिखे नहीं दिया था अपने उन सब भाषणों और लेखों का संग्रह तो मेरे पास था ही मैंने वह सब उसे दिया और सिद्ध कर दिखाया कि मैंने हिंदुस्तान में ऐसी एक भी बात नहीं कही जो अधिक तीवर शब्दों में दक्षिल अफ्रीका में ना कही हो मैंने यभी बता दिया कि कुर्लेंड और नाद्री के यातरीयों को लाने में मेरा हाथ बिलकुल न था उन में से अधिकतर तो पुराने ही थे और बहुतेरे नेटाल में रहने वाले नहीं थे बलकि ट्रांसवाल जाने वाले थे उन दिनों निटाल में मंदी थी, ट्रांसवाल में अधिक कमाई होती थी, इस कारण अधिकतर हिंदुस्तानी वहीं जाना पसंद करते थे इस खुलासे का और हमलावरों पर मुकद्मा ना दायर करने का इतना जादा असर पड़ा कि गोरे शर्मिंदा हुए समाचार पत्रों ने मुझे निर्दोश सिद्ध किया और हुलड करने वालों की निंदा की इस प्रकार परिणाम में तो मुझे लाब ही हुआ और मेरा लाब मेरे कार्य का ही लाब था इससे भारती समाज के प्रतिष्ठा बढ़ी और मेरा मार्ग अधिक सरल हो गया तीन या चार दिन बाद में अपने घर गया और कुछी दिनों में विवस्थित रीती से अपना काम काज करने लगा इस घटना के कारण मेरी वकालत भी बढ़ गई परन्तु इस तरह यदि हिंदुस्तानियों के प्रतिष्ठा बढ़ी तो उनके प्रति गोरों का दुएश भी बढ़ा गोरों को विश्वास हो गया कि हिंदुस्तानियों में दिर्टा पूर्वक लड़ने की शक्ती है फलता उनका डर बढ़ गया निटाल की धारा सभा में दो कानून पेश हुए जिनके कारण हिंदुस्तानियों की कठिनाईयां बढ़ गल एक से भारती विपारियों के धंदे को नुक्सान पहुचा दूसरे से हिंदुस्तानियों के आने जाने पर अंकुष लग गया सौभागल से मताधिकार का लड़ाई के समय यह फैसला हो चुका था कि हिंदुस्तानियों के खिलाफ हिंदुस्तानी होने के नाते कोई कानून नहीं ब dismantाया जा सकता मतलब यह कि कानून में रंग भेद या जाती भेद नहीं होना चाहिए इसलिए उपर के दोनों कानून उनकी भाशा को देखते हुए तो सब पर लागू होते जान पड़ते थे पर उनका मूल उद्देश केवल हिंदुस्तानी कौम पर दबाव डालना था इन कानूनों ने मेरा काम बहुत जादा बढ़ा दिया और हिंदुस्तानियों में जागरती भी बढ़ाई हिंदुस्तानियों को ये कानून इस तरह समझा दिये गए कि इनकी बारिक से बारिक बातों से भी कोई हिंदुस्तानी अपरिचित न रह सके हमने इनके अनुआत भी प्रकाशित कर दिये जगड़ा आखिर विलायत पहुंचा पर कानून नामन्जूर नहीं हुए मेरा अधिकतर समय सारवजनिक काम में ही बीतने लगा मनसुख लाल नाजर मेरे साथ रहे उनके निटाल में होने की बात मैं उपर लिक चुका हूँ वे सारवजनिक काम में अधिक हाथ बटाने लगे जिससे मेरा काम कुछ हलका हो गया मेरी अनुपस्तिती में सेठ आदम जी मियाँ खान ने अपने मंत्री पद को खूब सुचोभित किया था उन्होंने सदस्य बढ़ाए और स्थानी कॉंग्रेस के कोश में लगभग एक हजार पाउंड की वृद्धी की थी यात्रियों पर हुए हमले के कारण और उपर्यक्त कानूनों के कारण जो जागरती पैदा हुई उससे मैंने इस वृद्धी में भी वृद्धी करने का विशेश प्रहतन किया और कोश में लगभग पाँच हजार पाउंड जमा हो गए मेरे मन में लोब यह था कि यदि कॉंग्रेस का इस्थाई कोश हो जाए उसके लिए जमीन ले ली जाए और उसका भाड़ा आने लगे तो कॉंग्रेस निर्भय हो जाए सार्वजनिक संस्था का ये मेरा पहला अनुभव था मैंने अपना विचार साथियों के सामने रखा उन्होंने उसका स्वागत किया मकान खरीदे गए और वे भाड़े पर उठा दिये गए उनके किराय से कॉंग्रेस का मासिक खर्च आसानी से चलने लगा संपत्ती का सुद्रिट ट्रस्ट बन गया वह संपत्ती आज भी मौजूद है पर अंदर ही अंदर वह आपसी कलाह का कारण बन गई और जायदात का किराया आज अदालत में जमा होता है यह दुखत घटना तो मेरे लिए दक्षिन अफरीका छोड़ने के बाद घटी पर सारवजनिक संस्थाओं के लिए इस्थाई कोश रखने के संबंध में मेरे विचार बदल चुके थे अनेका अनेक सारवजनिक संस्थाओं की उत्पत्ती और उनके प्रबंध की जिम्मेदारी संभालने के बाद मैं इस दृण निर्ने पर पहुँचा हूँ कि किसी भी सारवजनिक संस्था को इस्थाई कोश पर निभने का प्रयत्म नहीं करना चाहिए इसमें उसकी नैतिक अधोग्यती का बीच्छिपा रहता है सार्वजनिक संस्था का अर्थ है लोगों की स्विक्रिती और लोगों के धन से चलने वाली संस्था ऐसी संस्था को जब लोगों की सहायता न मिले तो उसे जीवित रहने का अधिकार ही नहीं रहता देखा ये गया है कि इस्थाई संपत्ती के भरोसे चलने वाली संस्था लोकमत से स्वतंत्र हो जाती है और कितनी ही बार वह उल्टा आचरण भी करती है हिंदुस्तान में हमें पग पग पर इसका अनुभव होता है कितनी ही धार्मिक माने जाने वाली संस्थाओं का हिसाब किताब का कोई ठिकाना नहीं रहता उनके ट्रस्टी ही उनके मालिक बन बैठे हैं और वे किसी के प्रती उत्तरदाई भी नहीं है जिस तरह प्रकृती स्वयम प्रती दिन उत्पन्र करती है और प्रती दिन खाती है वैसी ही व्यवस्था सार्वजनिक संस्थाओं की भी होनी चाहिए इसमें मुझे कोई शंका नहीं है जिस संस्था को लोग मदद देनी के लिए तयार ना हो उसे सारवजनिक संस्था के रूप में जीवित रहने का अधिकार ही नहीं है प्रतिवर्ष मिलने वाला चंदा ही उन संस्थाओं की अपनी लोग पृयता और उनके संचालकों की प्रामाणिक्ता की कसोटी है और मेरी यह राय है कि हर एक संस्था को इस कसोटी पर कसा जाना चाहिए मेरे यह लिखने से कोई खलत फैमी ना होनी चाहिए उपरी टीका उन संस्थाओं पर लागू नहीं होता जिने मकान इत्यादी की आवश्रक्ता होती है सारवजनिक संस्थाओं के दैनिक खर्च का आभार लोगों से मिलने वाला चंदा ही होना चाहिए यह विचार दक्षिन अफरीका के सत्याग्रह के दिनों में द्रड हुए छै वर्षों की यह महान नडाई इस थाई कोश के बिना चली यद्यपी उसके लिए लाखों रुपए की आवश्रक्ता थी मुझे ऐसे अफसरों की याद है जब अगले दिन का खर्च कहां से आएगा इसकी मुझे खबर ना होती थी लेकिन आगे जिन विशयों की चर्चा की जाने वाली है उनका उलेख यहां नहीं करूँगा पाठकों का मेरे इस मत का समर्थन इस कथा के उचित प्रसंग पर यथा स्थान मिल जाएगा पांच बच्चों की शिक्षा सन 1897 की जनवरी में मैं डर्बन उत्रा तब मेरे साथ तीन बालक थे मेरा भांजा लगभग दस वर्ष की उमर का मेरा बड़ा लड़का नौ वर्ष का और दूसरा लड़का पांच वर्ष का इन सब को कहां पढ़ाया जाए मैं अपने लड़कों को गोरो के लिए चलने वाले स्कूलों में भेज सकता था पर वह केवल महरबानी और अपवाद रूप होता दूसरे सब हिंदुस्तानी बालक वहां पढ़ नहीं सकते थे हिंदुस्तानी बालकों को पढ़ाने के लिए E.S.I. मिशन के स्कूल थे, पर उन में मैं अपने बालकों को भेजने के लिए तयार ना था, वहां दी जाने वाली शिक्षा मुझे पसंद ना थी, वहां गुजराती द्वारा शिक्षा मिलती ही कहां से, सारी शिक्षा अंग्र अंग्रेजी में ही दी जाती थी, अथ्वा प्रयत्न किया जाता तो अशुद्ध तमिड या हिंदी में दी जा सकती थी, पर इन और ऐसी अंग्रेजी शिक्षक के लिए विज्यापन दिया, जो बच्चों को मेरी रूची के अनुरूप शिक्षक दे सके, मैंने सोचा कि इस तरह जो शिक्षक मिलेगा, उसके द्वारा थोड़ी नियमिच शिक्षा होगी और बाकी मैं स्वयम जैसे बन पड़ेगा दूंगा, एक अंग्रेजी महिला को साथ पाउंड के वेतन पर रख कर गारी कुछ आगे बढ़ी, बच्चों के साथ मैं केवल गु सेवस्थित घर में बालकों को जो शिक्षा सहज ही मिल जाती है, वो छात्रालायों में नहीं मिल सकती, अतेव अधिक तर वे मेरे साथ ही रहे। भांजे और बड़े लड़के को मैंने कुछ महीनों के लिए देश में अलग-अलग छात्रालायों में भेजा अवश्य था, पर वहां से उन्हें तुरंत वापस बुला लिया था, बाद में मेरा बड़ा लड़का वयस खोने पर अपनी इच्छा से एहमदाबाद के हाई स्कूल में पढ़ने के लिए दक्षड अफरीका छोड़कर देश चला गया था, अपने भांजे को जो शिक्षा मैं दे सका, उससे उसे संतोष था, ऐसा मेरा खयाल है, भरी जवानी में कुछ दिनों की बीमारी के बाद उसका देहान थो गया, मेरे दूसरे तीन लड़के कभी किसी स्कूल में गए ही नहीं, दक्षड अफरीका के सत्याग रह के सल्चले में मैंने जो विद्याले खोला था, उसमें उन्होंने थोड़ी नियमित पढ़ाई की थी, मेरे ये प्रयोग अपूर्ण थे, लड़कों को मैं स्वयम जितना समय दे सकता था, उतना दे नहीं सका, इस कारण और दूसरी अनिवारे परिस्थितियों के कारण, मैं अपनी इच्छा के अनुसार उन्हें अक्षर ग्यान नहीं दे सका, इस विशय में मेरे सब लड़कों को निवनाधिक मात्रा में मुझसे शिकायत भी रही है, क्योंकि जब जब वे B.A., M.A. और मेट्रिकुलेट के भी संपर्क में आते, तब सुयम किसी भी स्कूल में न पढ़ सकने की कमी का अनुभव करते, तिस पर भी मेरी अपनी राई ये है कि जो अनुभव ज्यान उन्हें मिला है, माता पिता को जो सहवास वे प्राप्ट कर सके हैं, स्वतंत्रता का जो पदार्थ पार्थ उन्हें सीखने को मिला है, वह सब उन्हें ना मिलता, यदि मैंने उनको चाहे जिस तरह स्कूल भेजने का आगरे रख उनके बारे में जो निश्चिंता आज मुझे है वह न होती, और जो सादगी और सेवा भाव उन्होंने सीखा है, वह मुझ से अलग रहकर विलायत में या दक्षिन अफ्रीका में कृत्रिम शिक्षा प्राप्त करके वे सीखना पाते, बलकि उनकी बनावटी रहन सहन देश कारे में मेरे लिए कदाचित विग्ण रूप हो जाती, अतेव यदपि मैं उन्हें जितना चाहता था उतना अक्षर ग्यान नहीं दे सका, तो भी अपने पिछले वर्षों का विचार करते समय, मेरे मन में यह ख्याल नहीं उठता, कि उनके प्रती मैंने अपने धर्म का य तिधोनी है, ऐसा मुझे सदा ही लगा है, उस समय उसकी उमर इतनी थी, कि जिसे मैंने हर प्रकार से अपना मूर्षा काल, वैभव काल माना है, उसका इस्मरण उसे बना रहे, वह क्यों माने कि वह मेरा मूर्षा काल था, वह ऐसा क्यों ना माने कि वह मेरा ज्यान काल था, और उसके बाद में हुए परिवर्तन अयोग्य और मोह जन्य थे। वह क्यों ना माने कि उस समय मैं संसार के राज मार्ग पर चल रहा था, इस कारण सुरक्षित था। तथा बाद में किये हुए परिवर्तन मेरे सूक्ष्म अभिमान और अज्ञान की निशानी थे। यदि मेरे लड़के बैरिस्टर आदी की पद्वी पाते तो क्या बुरा होता? मुझे उनके पंक काट देने का क्या आधिकार था? मैंने उन्हें ऐसी स्थिती में क्यों नहीं रखा कि वे उपाध्यां प्राप्त करके मन चाहा जीवन मार्ग पसंद कर सकते। इस तरह की दल में मुझे कोई तथ्य दिखाई नहीं दिया. मैं अनेक विद्यार्तियों के संपर्क में आया हूँ. दूसरे बालकों पर मैंने दूसरे प्योग भी किये हैं. अथवा कराने में सहायक हुआ हूँ. उनके परिणाम भी मैंने देखे हैं. वे बालक और मेरे लड़के आज सम अविश ही बता सकता है. जहां इस विशाय की चर्चा करने का हेत्य तो यह है कि मनुष्य जाती की उत्करांती का अध्यान करने वाले लोग ग्री शिक्षा और स्कूरी शिक्षा के भेद का और माता-पिता द्वारा अपने जीवन में किये हुए परिवर्तनों का उनके बा पराधना उसे कहां तक ले जा सकती है और स्वतंतरता देवी का उपासक देख सके कि वह देवी कैसी बलेदान चाहती है। बालकों को अपने साथ रखते हुए भी यदि मैंने स्वाभिमान का त्याग किया होता दूसरे बालक जिसे ना पा सके उसकी अपने बालकों के पाते और जहां स्वतंतरता तथा अक्षर ग्यान के बीच ही चुनाओ करना हो वहां कौन कहेगा कि स्वतंतरता अक्षर ग्यान से हजार गुनी अधिक अच्छी नहीं है। को कदाचित समझ सकेंगे। 6. सेवा वरत्ती वकालत का मेरा धंदा अच्छा चल रहा था पर मुझे उससे संतोष नहीं था। जीवन अधिक साधा होना चाहिए, कुछ शारीरिक सेवाकार्य होना चाहिए यह मन्थन चलता ही रहता था। इतने में एक दिन कोड से पीडित एक अपंग मनुशिक मेरे घर आ पहुचा। उसे खाना देकर विदा कर देने के लिए दिल तयार न हुआ। मैंने उसको एक कोठरी में ठैराया, उसके घाव साफ किये और उसकी सेवा की। परिया व्यवस्था अधिक दिन तक ना चल सकती थी। उसे हमेशा के लिए घर में रखने की सुविधा मेरे पास न थी, न मुझ में इतनी हिम्मत ही थी। इसलिए मैंने उसे गिर्मिटियों के लिए चलने वाले सरकारी अस्पताल में भेज दिया। पर इससे मुझे आशवासन ना मिला। मन में हमेशा यह विचार बना रहता कि सेवा शुशुशा का ऐसा काम मैं हमेशा कुछ करता रहूं तो कितना अच्छा हो। डॉक्टर बूत सेंट आडम्स मिशन के मुखिया थे। वे हमेशा अपने पास आने वालों को मुफ्त दवा दिया करते थे। बहुत भले और दयालू आदमी थे। पारसी रुस्तम जी की दानशीरता के कारां डॉक्टर बूत की देखरेख में एक बहुत छोटा अस्पताल खुला। मेरी प्रबल इच्छा हुई कि मैं इस अस्पताल में नर्स का काम करूं। उसमें दवा देने के लिए एक से दो घंटों का काम रहता था। उसके लिए दवा बना कर देने वाले किसी वेतन भोगी मनुष्य की स्वयम सेवक की आवश्चक्ता थी। मैंने ये काम अपने जिम्बे लेने और अपने समय में से इतना समय बचाने का निर्णे किया। नहीं होते थे। ऐसे मावलों को चलाने की जिम्मेदारी मिस्टर खान में जो मुझसे बाद में आये थे और जो उस समय मेरे साथ ही रहते थे अपने सर ले ली। और उस छोटे से अस्पताल में मैं काम करने लगा। रोज सभेरे वहाँ जाना होता था। आने जाने में और अस्पताल में काम करने में प्रति दिन लगभग दो गंटे लगते थे। इस काम से मुझे थोड़ी शान्ती मिली। मेरा काम वीमार की हालत समझ कर उसे डॉक्टर को समझाने और डॉक्टर की लिखी दवा तयार करके वीमार को दवा देने का था। इस काम से मैं दुखी दर्दी हिंदुस्तानियों के निकट संपर्क में आया। उनमें से अधिकांश, तमिल, तेलुगू तथा उत्तर हिंदुस्तान के गिर्मिटिया होते थे। यह अनुभव मेरे भविश में बहुत उप्योगी सिद्ध हुआ। बो और युद के समय घायलों की सेवा शुशुशा के काम में और दूसरे बीमारों की परिचर्चा में मुझे इससे बड़ी मदद मिली। बालकों के पालन पोशन का प्रश्न तो मेरे सामने था ही। दक्षुन अफ्रीका में मेरे दो और लड़के हुए। उन्हें किस तरह पाल पोशकर बड़ा किया जाए। इस प्रश्न को हल करने में मुझे इस काम ने अच्छी मदद की। क्या दशा होगी। दाई तो हिंदुस्तानी ही रखनी थी। तालीम पाई हुई हिंदुस्तानी दाई हिंदुस्तान में भी मुश्किल से मिलती है। तब दक्षण अफ्रीका की तो बात ही क्या की जाए। अतेव मैंने बाल संगोपन का अधेयन कर लिया। डॉक्टर त्र के लिये ली दो महिनों से ज्यादा तो ली ही नहीं। वह भी मुख्यता धर्म पत्नी की सेवा के लिये ही। बालकों को नहलाने धुलाने का काम शुरू से मैं ही करता था। अंतिम शुचु के जन्म के समय मेरी पूरी पूरी परिक्षा हो गई। पत्नी को प्रसव वेदना अचानक शुरू हुई। डॉक्टर घर पर ना थे। दाई को बुलवाना था। वपास होती तो भी उससे प्रसव कराने का काम ना हो पाता। अता प्रसव के समय का सारा काम मुझे अपने हाथों ही करना पड़ा। सौभागी से मैंने इस विशय को माने शिखामन पुस्तक में ध्यान पूर्वक पढ़ लिया था। इसलिए मुझे कोई घवराहट न हुई। मैंने देखा कि अपने बालकों के समुचित पालन पोशन के लिए माता पिता दोनों को बाल सगोपन आदी का साधारन ग्यान प्राप्त कर लेना चाहिए। मैंने तो इस विशय की अपनी साधानी का लाब पग पग पर अनुभव किया है। मेरे बालक आज जिस सामान स्वास्त का लाब उठा रहे हैं उसे वे उठा ना पाते यदि मैंने इस विशय का सामान ग्यान प्राप्त करके उस पर अमल ना किया होता। हम लोगों में ये फैला हुआ है कि पहले पांच व पर्षों में बालक को जो मिलता है वो बाद में कभी नहीं मिलता। मैं यह अपने अनुभव से कह सकता हूं कि बच्चे की शिक्षा मां के पेट से शुरू होती है। गर्भाधान काल की माता-पिता की शारीरिक और मानसिक इस्थिति का प्रभाव बालक पर पढ़ता है। उसके विकास का आधार माता-पिता पर रहता है। जो समझधार दमपत्ती इन बातों को सोचेंगे वेपती-पत्नी के संग को कभी विशयवासना की त्रिप्ति का साधन नहीं बनाएंगे। बलकि जब उन्हें संतान की इच्छा होगी तभी सहवास करेंगे। रति सुख एक स्वतंत्र वस्तु है। इस धारना में मुझे तो गोर अज्यान ही दिखाई पड़ता है। जननक्रिया पर संसार के अस्तित्व का आधार है। संसार इश्वर की लीला भूमी है, उसकी महिमा का प्रतिविंब है। उसकी सुव विवस्तित बुद्धी के लिए ही रतिक क्रिया का निर्मान हुआ है। इस बात को समझने वाला मनुष्य विशय वासना को महा प्रयत्न करके भी अंकुष में रखेगा और रति सुख्य परिणाम सोरूप होने वाली संत्ति की शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रक्षा के लिए जिस ग्यान की प्राप्ति ब्रहमचर के विशय में विचार करने का समय आ गया है। एक पत्नी वरत का तो विवाह के समय से ही मेरे हिर्दय में स्थान था। पत्नी के प्रति वफादारी मेरे सत्य वरत का अंग था। पर अपनी इस्त्री के साथ भी ब्रहमचर का पालन करना चाहिए इसका स्पष्ट बोध मुझे दक्षन अफ्रिका में ही हुआ। किस प्रसंग से अथवा किस पुस्तक के प्रभाव से यह विचार मेरे मन में उत्पनू हुआ, ये तो मुझे आज स्पष्ट याद नहीं है कि इसमें रायचंद भाई के प्रभाव की प्रधानता थी। उनके साथ के समवाद क मुझे स्मरा है। एक बार मैं ग्लैंस्टन के प्रती मिसस् ग्लैंस्टन के प्रेम की प्रशनसा कर रहा था। मैंने कहीं पढ़ा था कि परलियमींट की सभा में भी मिसस ग्लैंसं अपने पती को चाय बना कर पिलाती थी, इस वस्तु का पालन इस नियम बद दमपती के जीवन का एक नियम बन गया था, मैंने कभी को यह प्रसंग पढ़ कर सुनाया और उसके संदर्भ में दमपती प्रेम की स्तुति की, रायचन भाई बोले, इसमें तुम्हें महत्व की कौन सी बात मालू होती है, मिसस ग्लाडस्टन का पत्नीत्व या उनका सेवा भाव, यदि वे ग्लाडस्टन की बहन होती तो, अथवा उनकी वफादार नौकरानी होती और उतने ही प्रेम से चाय देती तो, ऐसी बहनों, ऐसी नौकरानियों के द्रिश्टांत क्या हमें आज नहीं मिलते, और उस समय तो मुझे उनके ये वचन कठोर लगे थे, पर इन वचनों ने मुझे चुमबक की तरह पकड़ लिया, मुझे लगा कि पुरुष सेवक की ऐसी स्वामी भक्ती का मूल्य, पत्नी की पति निष्ठा के मूल्य से हजार गुना अधिक है, पति-पत्नी में एक के होता ह इसलिए उनमें परसपर प्रेम हो तो कोई आश्चड नहीं, मालिक और नौकर के बीच वैसा प्रेम प्रयतन पूर्वक विक्सित करना होता है, दिन पर दिन कवी के वचनों का बल मेरी दृष्ठी में बढ़ता प्रतीत हुआ, मैंने अपने आप से पूछा, मुझे अपने पत्नी के साथ कैसा संबंध रखना चाहिए, पत्नी को विशय भोग का वाहन बनाने में पत्नी के प्रती वफादारी कहां रहती है, जब तक मैं विशय वासना के अधीन रहता हूँ, तब तक तो मेरी वफादारी का मूली साधारन ही माना जाएगा, यहां मुझे यह कहना ह चाहिए कि हमारे आपस के संबंध में पत्नी की ओर से कभी आक्रमन हुआ ही नहीं, इस द्रिष्टी से जब मैं चाहता तभी मेरे लिए ब्रह्मचर का पालन सुलब था, मेरी अशक्ती अथवा आशक्ती ही मुझे रोक रही थी, जागरत होने के बाद भी दो बार तो मैं व मुझ पढ़ा था, डॉक्टर एलिंसन के उन उपायों के प्रचार का उल्लेक मैं अन्नाहार विशयक प्रक्रण में कर चुका हूँ, उसका थोड़ा और क्षणिक प्रभाव मुझ पर पढ़ा था, पर मिस्टर हिल्स ने उसका जो विरोध किया था और आंतरिक साधन के संय संयम के समर्थन में जो कहा था, उसका प्रभाव मुझ पर बहुत अधिक पढ़ा और अनुभव से वच्चर स्थाई बन गया, इसलिए संतान उत्पत्ती की आवश्यक्ता ध्यान में आते ही मैंने संयम पालन का प्रयत्न शुरू कर दिया, संयम पालन की कठिनाईयों का पा इन सब प्रयत्नों में मुझे अंतिम निश्चय का बल दिया, अंतिम निश्चय तो मैं सन 1906 में ही कर सका था, उस समय सत्याग्रह का आरंभ नहीं हुआ था, मुझे उसका सपना तक नहीं आया था, बोहर युद के बाद नेटाल में जुलू विद्रो हुआ, उस समय मैं जो पिकृत हुई, उसका वर्णन आगे आएगा, पर इस सेवा के सिलसले में मेरे मन में सैयम पालन के तीवर विचार उतपन हुए, अपने स्वभाव के अनुसार मैंने साथियों से इसकी चर्चा की, मैंने अनुभव किया कि संतान उतपत्ती और संतान का लालन पालन सारवज सेवा के विरोधी हैं इस विद्रोह में सम्मिलित होने के लिए मुझे जोहानिस बर्ग की अपनी ग्रहस्ती उजार देनी पड़ी थी टीप टाप से बसाए गए घर का और साध समान का जिसे बसाए मुश्किल से एक महीना हुआ होगा मैंने त्याग कर दिया पतनी और का त्याग करना चाहिए और वान प्रस्त धर्म का पालन करना चाहिए विद्रोह में तो मुझे डेड़ महीने से अधिक का समय नहीं देना पड़ा पर 6 हफ्तों का ये समय मेरे जीवन का अत्यंत मूल्यवान समय था इस समय मैंने व्रत के महत्व को अधिक से अधिक समझा मै मुझे अपनी शक्ति पर अविश्वास था, ईश्वर की कृपा पर अविश्वास था और इस कारण मेरा मन अनेक तरंगों और अनेक विचारों के चक्कर में पड़ा रहता था। जो वस्तु त्याज्य है, उसका सर्वता त्याग करने में हानी कैसे हो सकती है। जो साप मुझे डसने वाला है, उसका त्याग मैं निश्चय कूरवक करता हूँ। त्याग का केवल प्रयत्न नहीं करता। दर्शन नहीं हुआ है या सिद्ध होता है। आगे चलकर मेरे विचार बदल गए तो ऐसी शंका करके प्राया हम वरत लेने से डरते हैं। इस विचार में इस पश्ट दर्शन का अभाव ही है। इसी लिए निश्कुलानन ने कहा है त्याग न टके रे वैराग बिना। जह ब्रह्मचर्यत दो अंबंद का त्याग मुझे एक अनोखी बात मालूम होती थी। फिर भी मैं यह साफ देख सकता था कि यही मेरा करतव्य है। मेरी नियत शुद्ध थी। यह सोचकर कि भगवान शक्ती देगा मैं इसमें कूद पड़ा। आज 20 बरस बाद उस वरत का स्मरन करते हुए मुझ सानन्द आश्चर होता है। संयम पालने की वृत्ती तो मुझ में 1901 से ही प्रबल थी और मैं सयम पाल भी रहा था। पर जिस स्वतंत्रता और आनन्द का उपभोग मैं अब करने लगा सन 1906 के पहले उसके वैसे उपयोग का इसमरन मुझे नहीं है। क्योंकि मैं उस समय वासना बद्ध था, किसी भी समय उसके वश हो सकता था। अब वासना मुझ पर सवारी करने में असमर्थ हो गई। साथ ही मैं अब ब्रह्मचर की महिमा को अधिक अधिक समझने लगा। वरत मैंने फिनिक्स में लिया था। घायलों की सेवा की लड़ाई का श्री गणेश हुआ। मानो ब्रह्मचर वरत मुझे उसके लिए तयार करने ही आया हो। सत्याग्रह की कोई कलपना मैंने पहले से करके नहीं रखी थी। उसकी उत्पत्ति अनायास अनिच्छा पूर्वक ही हुई। पर मैंने देखा कि उससे पहले के मेरे स सारे कदम, फिनिक्स जाना, जोहनिस बर्ग का भारी घरखर्च कम कर देना और अंत में ब्रह्मचर वरत लेना मानो उसकी तयारी के रूप में ही थे। ब्रह्मचर के संपूर्ण पालन का अर्थ है ब्रह्मदर्शन। यह ज्यान मुझे शास्त्र द्वारा नहीं हुआ। य और आत्मा का रक्षन समाया हुआ है इसे मैं वरत लेने के बाद दिन दिन अधिक अधिक अनुभव करने लगा। अब भ्रह्मचर को एक घोर तपश्चर के रूप में रहने देने के बदले उसे रसमय बनाना था। उसी के सहारे निभना था। विशेष्ताओं के मुझे नित नय दर्शन होने लगे। इस प्रकार यद्यपी मैं इस वरत में से रस लूट रहा था तो भी कोई यह माने कि मैं उसकी कठिनाई का अनुभव नहीं करता था। आज मुझे 56 वर्ष पूरे हो गए। फिर भी इसकी कठिनता का अनुभव तो मुझे होता ही है। यह एक असिधारा वरत है। इसे मैं अधिकाधिक समझ रहा हूँ और निरंतर जागरती की आवश्चकता का अनुभव करता हूँ। ब्रमचरे का पालन करना हो तो स्वाद एंद्रिय पर प्रभुत्व प्राप्त करना ही चाहिए। मैंने स्वयम अनुभव किया है कि यदि प्राप्त करके अनुभव किया कि आहार थोड़ा, साधा, बिना मिर्श मसाले और प्राकृतिक इस्थिति वाला होना चाहिए। ब्रमचारी का आहार वनपको फल है। इसे अपने विशय में तो मैंने 6 वर्ष तक प्रयोग करके देखा है। जब मैं सूखे और हरे वनपको फलों पर रहता था, तब जिस निर्विकार अवस्था का अनुभव मैंने किया, वैसा अनुभव आहार में परिवर्तन करने के बाद मुझे नहीं हुआ। फलाहार के दिनों में ब्रमचार स्वाभाविक हो गया था, दुख दाहार के कारण वह कष्ट साध्य बन गया है। मुझे फलाहार से दुख दाहार पर क्यों जाना पड़ा, इसकी चर्चा मैं यथा स्थान करूंगा। यहां तो इतना कहना काफी है कि ब्रमचारी के लिए दूद का आहार वरत पालन में बाधक है, इस विशय में मुझे शंका नहीं है। इसका कोई यह अर्थ ना करे कि ब अचने वाला फलाहार मुझे अभी तक मिला नहीं और ना कोई वैद्य हकीम या डॉक्टर ऐसे फलों अथवा अन की जानकारी दे सका है। अतेव दूद को विकार उत्पादक वस्तु जानते हुए भी मैं उसके त्याग की सलाह अभी किसी को नहीं दे सकता। वाय उपचा हैं कि उन्हें चारों तरफ से उपर से और नीचे से या दसों दिशाओं से घेरा जाए तो ही वे अंकुष में रहती हैं। सब जानते हैं कि आहार के बिना वे काम नहीं कर सकती। अतेव इंद्री दमन के हेतु से स्वेच्छा पूर्वक किये गए उपवास से इंद्री द स्थूल उपवास करते हैं और मन से 56 भोगों का स्वाद लेते रहते हैं। उपवास की समापती पर क्या खाएंगे इसके विचारों का स्वाद लेते रहते हैं और फिर शिकायत करते हैं कि ना स्वादेंद्रीय का सयम सधा और ना जनेंद्रीय का। उपवास की सच्ची में रहती हैं। उपवास आदी साधनों से यद्यपी बहुत सहायता मिलती है। फिर भी वह अपेक्षा कृत कम ही होती है। कहा जा सकता है कि उपवास करते हुए भी मनुष्य विशायासक्त रह सकता है। पर बिना उपवास के विशायासक्ति को जड़ मूल से मिटाना नहीं है। अतेव ब्रह्मचर के पालन में उपवास अनिवार अंग है। ब्रह्मचर का प्रयत्न करने वाले बहुतेरे लोग विफल होते हैं क्योंकि वे खाने-पीने, देखने-सुन्ने, इत्यादी में अब बरह्मचारी की तरह रहना चाहते हुए भी ब्रह्मचर पालन करने की इच्छा रखते हैं. यह प्रयत्न वैसा ही कहा जाएगा जैसा गर्मी में जाड़े का अनुभव करने का प्रयत्न. संयमी और स्वयराचारी के भोगी और त्यागी के जीवन में भेद होना ही चाहिए. साम में होता है पर वह उपर से देखने भर का. भेद उप्योग दोनों करते हैं. ब्रह्मचारी देवदर्शन करता है. भोगी नाटक सिनेमा में लीन रहता है. दोनों कान का उप्योग करते हैं. पर एक इश्वर भजन सुनता है. दूसरा विलासी गाने सुनने में रस लेता है. दोनों जागरण करते हैं. पर एक जागरत अव के लिए देह को भाड़ा देता है दूसरा स्वाद के लिए देह में अनेक वस्तुएं भर कर उसे दुरगंद का घर बना डालता है इस प्रकार दोनों के आचार विचार में यह अंतर दिन दिन बढ़ता जाता है घटता नहीं ब्रमचर का अर्थ है मन वचन से समस्त इंद्रि नहीं है जैसे ब्रमचर की पहिमा की कोई सीमा नहीं है ऐसा ब्रमचर अल्प प्रयत्न से सिद्ध नहीं होता करोणों लोगों के लिए वस्तदा केवल आदर शुरूप ही रहेगा क्योंकि प्रयत्न शील ब्रह्मचारी अपनी तुर्टियों का नित्य दर्शन करेगा अपने अंदर ओने कोने में छिप कर बैठे हुए विकारों को फैचान लेगा और उन्हें निकालने का सतत प्रैत्न करेगा जब तक विचारों का इतना अंकुष प्राप्त नहीं होता कि इच्छा के बिना एक भी विचार मन में ना आए तक भ्रम्मचर्य संपूर्ण नहीं का आजा सकता विचार मात्र विकार है मन को वश में करना और मन को वश वायू को वश में करने से भी कथिन है फिर भी यदी आत्मा है तो यह वस्तु भी साध्य है ही हमारे मार्ग में कठिनाईयां आकर बाधा डालती है इससे कोई यह न माने कि वह असाध्य है और परम अर्थ के लिए परम प्रयत्न की आवश्चक्ता हो तो उसमें आश्चर्य ही क्या परन्तु ऐसा भ्रम्मचर्य केवल प्रयत्न साध्य नहीं है इसे मैं हिंदुस्तान में आने के बाद अनुबव किया कहा जा सकता है कि तब तक मैं मूर्चावश था मैंने यह मान लिया था कि फल आहार से विकार समूल नष्ट हो जाते हैं और मैं अभिमान पूरवक यह मानता था कि अब मेरे लिए कुछ करना बाकी नहीं है पर इस विचार के प्रक्रण तक पहुचने में अभी देर है। इस बीच इतना कह देना आवश्चक है कि इश्वर साक्षातकार के लिए जो लोग मेरी व्याख्या वाले ब्रहमचर का पालन करना चाहते हैं, वे यदि अपने प्रयत्न के साथ ही इश्वर पर शद्धा रखन गीता अध्याय दो श्लोक उनसठ अर्थात निरहारी के विशे तो शांत हो जाते हैं पर उसकी वासना का शमन नहीं होता, इश्वर दर्शन से वासना भी शांत हो जाती है। अतेव आत्मार्थी के लिए राम नाम और राम क्रिपा ही अंतिम साधन हैं, इस वस्तु का साक् मैंने हिंदोस्तान में ही किया। इसलिए दो-तीन दर्जन कमीजों और उतने कालरों से भी मेरा काम चल नहीं पाता था। कमीज रोज नहीं तो एक दिन के अंतर में मदलता था। इससे दोरा खर्च होता था। मुझे या व्यर्थ प्रतीत हुआ। अतेव मैंने धुलाई का सामान जुटाया। धुलाई कल लग गया था और इस्तरी पूरी गरम नहीं थी। इस पर कॉलर के जल जाने के डर से इस्तरी को मैंने अच्छी तरह दबाया भी नहीं था। इससे कॉलर में कड़ापन तो आ गया पर उसमें से कलफ जड़ता रहता था। ऐसी हालत में मैं कोड गया और वहां के बैरिस्टर के लिए मजाग का साधन बन गया पर इस तरह का मजाग सह लेने की शक्ति उस समय भी मुझ में काफी थी मैंने सफाई देते हुए कहा अपने हाथों कॉलर धोने का मेरा यह पहला प्रयोग है इस कारण इसमें कलफ जड़ता है मुझे इससे कोई अर्चन नहीं होती तिस पर आ कॉलर की कीमत के बराबर धुलाई हो जाती है और इतनी धुलाई देने के बाद भी धोबी की गुलामी करनी पड़ती है इसकी अपेक्षा अपने हाथ से धोना मैं ज्यादा पसंद करता हूं स्वाव लंबन की यह खुबी मैं मित्रों को समझा नहीं सका मुझे कहना थी गोखले के पास स्वर्गी महादेव गोविंदर राना डे की प्रसादी रूप में एक दुपट्टा था गोखले उस दुपट्टे को अतिशय जतन से रखते थे और विशेश अफसर पर ही उसका उप्योग करते थे जुआनिसबर्ग में उनके सम्मान में जो भोज दि दोग करना था उसमें सिलवटें पड़ी हुई थी और उस पर इस्तरी करने की जरूरत थी धोबी का पता लगा कर उससे तुरंत इस्तरी कराना संभव ना था मैंने अपनी कला का उप्योग करने देने की अनुमती गोखले से चाही मैं तुमारी वकालत का तो विश्वास कर लूँगा पर इस दुपट्टे पर तुम्हें अपनी धोबी कला का उप्योग नहीं करने दूँगा इस दुपट्टे पर तुम दाग लगा दो तो इसकी किमत जानते हो ये कहकर अत्यंत उल्लाज से उन्होंने प्रसादी की कथा मुझे सुनाई फिर भी मैंने विंती की और दाग ना पढ़ने देने की जिम्मेधारी ली मुझे इस्तरी करने की अनुमती मिली और अपनी कुषलता का प्रमाड़ पत्र मुझे मिल गया अब दुनिया मुझे प्रमाड़ पत्र ना दे तो भी क्या जिस तरह मैं धोबी की गुलामी से छूटा उसी तरह नाई की ग प्रजाम की दुकान पर पहुंचा। उसने मेरी हजामत बनाने से साफ इंकार कर दिया। और इंकार करते हुए जो तिरसकार प्रकट किया, सो घाते में रहा। मुझे दुख हुआ। मैं बाजार पहुंचा। मैंने बाल काटने की मशीन खरी दी और आइने के सामने खड़े रहकर बाल काटे। बाल जैसे तैसे कट तो गए पर पीछे के बाल काटने में बड़ी कठिनाई हुई। सीधे तो वे कठी न पाए। कोट में खूब कहके लगे। तुमारे बाल ऐसे क्यों हो गए हैं। सिर पर चुए तो नहीं चड़ गए थे। मैंने कहा, जी नहीं मेर काले सर को गोरा हज्जाम कैसे सूज सकता था। इसलिए कैसे भी क्यों न हो अपने हाथ से काटे हुए बाल मुझे अधिक प्रीय हैं। इस उत्तर में मित्रों को आश्चर्य नहीं हुआ। असल में उस हज्जाम का कोई दोश ना था। अगर वह काली चमडी वालों के बाल काटने लगता तो उसकी रोजी मारी जाती। हम भी अपने अच्छूतों के बाल उची जाती के हिंदों के हज्जाम को कहां काटने देते हैं। दक्षन अफ्रीका में मुझे इसका बदला एक नहीं अने को बार मिला है। और चुकि मैं यह मानता था कि यह हमारे दोश का प उसके फलने फूलने के लिए केवल सिंचाई की आवश्यक्ता थी। वह सिंचाई अनायास ही मिल गई। अनता था कि ऐसे मामलों में व्यक्तिगत विचारों के अनुसार काम करने का अधिकार मुझे अभी प्राप्त नहीं हुआ है। इस संबंध के मन्थन चिंतन का सूक्ष्म निरीक्षन मैंने दक्षन अफ्रीका के सत्यागरह का इतिहास में किया है। इसलिए यहां नहीं करन चाहता। जिग्यासुओं को मेरी सला है कि वे उस इतिहास को पढ़ जाएं। यहां तो इतना कहना काफी होगा कि ब्रिटिश राज्य के प्रती मेरी वफादारी मुझे उस युद्ध में सम्मिलित होने के लिए जबरदस्ती घसीट ले गई। इनुभफ किया कि जब मैं ब्रिटिश प्रजाजन के नाते अधिकार माग रहा हूं तो उसी नाते ब्रिटिश राज्य की रक्षा में हाथ बटाना भी मेरा धर्म है। उस समय मेरी यह राय थी कि हिंदुस्तान की संपूर्ण उन्नती ब्रिटिश सामराज्य के अंदर रहकर हो सकती है। अतेव जितन संकट के कामों में नहीं पड़ते। इसलिए कई अंग्रेज मित्रों ने मुझे निराज करने वाले उत्तर दिये। अकेले डॉक्टर बूत ने मुझे प्रोथसाहित किया। उन्होंने हमें घायल युद्धाओं की सार संभाल करना सिखाया। अपनी योगिता के विशय मे हमने डॉक्टरी प्रमान पत्र प्राप्त किये। मिस्टर लाटन और स्वर्गी एसकंबे ने भी हमारे इस कारे को पसंद किया। अंत में लड़ाई के लिए हमने सरकार से बिंती की। जवाब में सरकार ने हमें धन्यवाद किया पर यह सूचित किया कि इस समय हमें आपकी सेवा की आवश्यक्ता नहीं है पर मुझे ऐसी ना से संतोष मान कर बैठना नहीं था डॉक्टर बूत की मदद लेकर उनके साथ मैं नेटाल के बिशप से मिला हमारी टुकडी में बहुत से इसाई हिंदुस्तानी थे बिशप को मेरी यह मांग बहुत पसंद आई उन्होंने म रंगरूटों की जरूरत पड़ी और अंत में हमारी बिंती स्वीक्रित हुई हमारी इस टुकडी में लगभग 1100 आदमी थे उनमें करीब 40 मुखिया थे दूसरे कोई 300 स्वतंत्र हिंदुस्तानी भी रंगरूटों में भरती हुए थे डॉक्टर बूत भी हमारे साथ थे उ अफसर भी हमें मिला ऐसे संकट में ना पढ़ने का एकरार सरकार ने अपनी इच्छा से हमारे साथ किया था पर इस प्यांकोप की हार के बाद हालत बदल गई इसलिए जनरल बुलर ने यह संदेशा भेजा कि यद्यपी आप लोग जोखिम उठाने के लिए वचन बद नही हैं तो भी यदि आप जोखिम उठाकर घायल सिपाहियों और अफसरों को रण चेत्र से उठाकर और डोलियों में डाल कर ले जाने को तयार हो जाएंगे तो सरकार आपका उपकार मानेंगी हम तो जोखिम उठाने को तयार थे ही अतेव स्प्याकोप के लड़ाई के बाद हम गोला बारुद की सीमा के अंदर काम करने लगे इन दिनों सबको कई बार में 20-25 मील की मंजिल तै करनी पड़ती थी और एक बार तो घायलों को डोली में डाल कर इतने मील चलना पड़ा था जिन घायल युद्धाओं को हमें ले जाना पड़ा उनमें जनरल वुड़ गेट वगारा भी थे छे हफ़तों के बाद हमारी टुकडी को विदा दी गई इस प्याकोप और वॉलकुरांस की हार के बाद लेडी स्मिथ आदी स्थानों को बोरों के घेरे में से बड़ी तेजी के साथ छुड़ाने का विचार बिटिश सेना पती ने छोड़ दिया था और इंगलैंड तथा हिंदुस्तान से और अधिक सेना के आने की राह देखने लगे तथा धीमी गती से काम करने का निश्चे किया था हमारे छोटे से काम की उस समय तो बड़ी स्तुती हुई इससे हिंदुस्तानियों की प्रतिष्ठा बड़ी आखिर हिंदुस्तानी सामराज्य के वारिस तो हैं ही इस आशय के गीद गाए गए जनरल बुलर ने अपने खरीते में हमारी टुकडी के काम की तारीफ की मुख्यों को युद्ध के पदक भी मिले इससे हिंदुस्तानी कौम अधिक संगठित हो गई मैं गिर्मिटिया हिंदुस्तानियों के अधिक संपर्क में आ सका उनमें अधिक जागरती आई और हिंदु, मुसल्मान, इसाई, मदरासी, गुजराती, सिंधी सब हिंदुस्तानी हैं यह भावना अधिक द्रिड होई सबने माना कि अब हिंदुस्तानियों के दुख दूर होने ही चाहिए उस समय तो गोरों के व्यवहार में भी इस पश्ट परिवर्तन दिखाई दिया लडाई में गोरों के साथ जो संपर्क हुआ वह मधूर था हमें हजारों टौमियों के साथ रहने का मौका मिला वे हमारे साथ मित्रता का व्यवहार करते थे और यह जानकर कि हम उनकी सेवा के लिए आए हैं हमारा उपकार मानते थे दुख के समय मनुष्य का सुभाव किस तरह पिघलता है इसका एक मधूर संसमरन यहां दिये बिना मैं नहीं रह सकता हम चीवली छावनी की तरफ जा रहे थे यह वही क्षेत्र था जहां लॉड रॉबर्स के पुत्र को प्राण घा तक चोट लगी थी लेफटेनें रॉबर्स के शव को ले जाने का सम्मान हमारी टुकडी को मिला था अगले दिन तेज धूप थी हम कूच कर रहे थे सब प्यासे थे पानी पीने के लिए रास्ते में एक छोटा सा जहरना पड़ा पहले पानी कौन पीए मैंने सोचा कि पहले टॉमी पानी पी लें बाद में हम पीएंगे पर टॉमियों ने हमें देखकर तुरंथ हमसे पानी पी लेने का आग्रह शुरू किया और इस तरह बड़ी देर तक हमारे बीच आप पहले हम पीछे का मीठा जगडा चलता रहा समाज के एक भी अंग का निरुप योगी रहना मुझे हमेशा अखरा है जनता के दोश छिपा कर उसका बचाव करना अथवा दोश दूर किये बिना अधिकार प्राप्त करना मुझे हमेशा अरुचिकर लगा है इसलिए दक्षिन अफ्रीका में रहने वाले हिंदुस्तानियों पर लगाये जाने वाले एक आरोप का जिसमें कुछ तत्य था मैंने इलाज करने का काम मैंने वहां के निवासकाल में ही सोच लिया था हिंदुस्तानियों पर जब तब यह आरोप लगाया जाता था कि वे अपने घरबार साफ नहीं रखते और बहुत गंदे रहते हैं इस आरोप को निशेश करने के लिए आरंभ में हिंदुस्तानियों के मुख्या माने जाने वाले लोगों के घरों में तो सुधार आरंभ हो ही चुके थे पर घर घर घूमने का सिलसिला तब शुरू हुआ जब डर्बन में प्लेग के प्रकोप का डर पैदा हुआ इसमें मुनिस्पैल्टी के अधिकारियों का भी सहयोग और सम्मती थी हमारी सहायता मिलने से उनका काम हलका हो गया और हिंदुस्तानियों को कम कश्ट उठाने पड़े क्योंकि साधाराता जब प्लेग आदी का उबदरव होता है तब अधिकारी घबरा जाते हैं और उपायों की यूजना में मर्यादा से आगे बढ़ जाते हैं जो लोग उनकी द्रिष्टी में खटकते हैं उन पर उनका दबाव असहाय हो जाता है भारती समाज में खुद ही सख्त उपायों से काम लेना शुरू कर दिया था इसलिए वह इन सख्तियों से बच गया मुझे कुछ कड़वे अनुभव भी हुए मैंने देखा कि इस्थानी सरकार से अधिकारों की मांग करने में जितनी सरलता से मैं अपने समाज की सहायता पर कर सकता था उतनी सरलता से लोगों से उनके कर्तव का पालन कराने के काम में सहायता प्राप्त न कर सका कुछ जगहों पर मेरा अपमान किया जाता कुछ जगहों पर विनय पूर्वक उपेक्षा का परिचय दिया जाता गंदगी साफ करने के लिए कश्ट उठाना उन्हें अखरता था तब पैसा खर्च करने की तो बात ही क्या लोगों से कुछ भी काम कराना हो तो धीरज रखना चाहिए यह पाठ मैंने सीख लिया सुधार की गरस तो सुधारक की अपनी होती है जिस समाज में वा सुधार कराना चाहता है उससे तो उसे विरोध, तिरसकार और प्राणों के संकट की भी आशा रखनी चाहिए को न्यूनाधिक मात्रा में स्विकार कर लिया गया अधिकारियों की द्रिष्टी में मेरी साख बढ़ी वे समझ गय कि मेरा धंदा केवल शिकायत मांगने का ही नहीं है बलकि शिकायत करने या अधिकार मांगने में मैं जितना ततपर हूँ उतना ही उत्साह और द्रिर्ता भीतरी सुधार के लिए भी मुझ में है परभी समाज की वृत्ति को दूसरी एक दिशा में विक्सित करना बाकी था इन उपनिवेश्वासी भारतियों को भारत वर्ष के प्रती अपना धर्म भी अवसर आने पर समझना और पालना था भारत वर्ष तो कंगाल है लोग धन कमाने के लिए परदेश जाते हैं उनकी कमाई का कुछ हिस्सा भारत वर्ष को उनकी आपत्ती के समय मिलना चाहिए सन 1817 में यहां अकाल पड़ा था और सन 1899 में दूसरा भारी अकाल पड़ा इन दोनों अकालों के समय दक्षिन अफरीका से अच्छी मदद आई थी पहले अकाल के समय जितनी रकम इखटा हो सकी थी दूसरे अकाल के मौके पर उससे कहीं अधिक रकम इखटा हुई थी इस चंदे में हमने अंग्रेजों से भी मदद मागी थी और उनकी ओर से अच्छा उत्तर मिला गिर्मिटिया हिंदुस्तानियों ने अपने हिस्से की रकम जमा कराई थी इस प्रकार इन दो अकालों के समय जो प्रथा शुरू हुई वह अब तक कायम है और हम देखते हैं कि जब भारत वर्ष में कोई सार्वजनिक संकट उपस्थित होता है तब दक्षण अफरीका की ओर से वहां बसने वाले भारती हमेशा अच्छी रकमें भेजते हैं इस तरह दक्षण अफरीका के भारतीयों की सेवा करते हुए मैं सोयम धीरे-धीरे कई बातें अनायास ही सीख रहा था सत्य एक विशाल वरिक्ष है जयों-जयों उसकी सेवा की जाती है त्यों-त्यों उसमें से अनेक फल पैदा होते दिखाई पड़ते हैं उसका अंत ही नहीं होता हम जैसे जैसे उसकी गहराई में उतरते जाते हैं, वैसे वैसे उसमें से अधिक रत्म मिलते जाते हैं, सेवा के अवसर प्राप्थ होते रहते हैं 12. देश गमन लड़ाई के काम मुक्थ होने के बाद मैंने अनुभव किया कि अब मेरा काम दक्षड अफरीका में नहीं बलकि हिंदुस्तान में हैं मैंने देखा कि दक्षिल अफ्रीका में बैठा बैठा मैं कुछ सेवा तो अवश्य कर सकूँगा पर वहां मेरा मुख्य धंदा धन कमाना ही हो जाएगा। देश का मित्रवर्ग भी देश लोटाने के लिए बराबर आग्रह करता रहता था। मुझे भी लगा कि देश जाने से मेरा उप्योग अधिक हो सकेगा। निटाल में मिस्टर खान और मनसुक लाल नाजर थे ही। मैंने साथियों के सामने मुक्त होने की इच्छा प्रकट की। बड़ी कठिनाई से एक शर्थ के साथ वह स्विक्रित हुई। शर्थ यह कि यदि एक वर्ष के अंदर कौम को मेरी आवश्रक्ता मालूम हुई तो मुझे वापस दक्षड अफ्री का पहुचना होगा। मुझे यह शर्थ कड़ी लगी पर मैं प्रेम पाश में बंधा हुआ था। मित्रों की बाद को मैं ठुकरा नहीं सकता था। मैंने वचन दिया और उनकी अनुमती प्राप्त की। कहना होगा कि इस समय मेरा निकट संबंध नेटाल के साथ ही था। नेटाल के हिंदुस्तानियों ने मुझे प्रेम आमृत से नहला दिया। जगा जगा मानपत्र समर्पन की सभाएं हुई और हर जगा से कीमती भेटे मिली। तन 1896 में जब मैं देश आया था तब भी भेटे मिली थी। पर इस बार की भेटों में से और सभाओं के द्रश्च से मैं अकुला उठा। भेटों में सोने चांदी की चीजें तो थी ही पर हीरे की चीजें भी थी। इन सब चीजों को स्विकार करने का मुझे क्या अधिकार था। यदि मैं उन्हें स्विकार करता तो अपने मन को यह कैसे समझाता कि कौम की सेवा मैं पैसे लेकर नहीं करता। इन भेटों में से मुवक्किलों की दिव हुई थोड़ी चीजों को छोड़ दें तो बाकि सब मेरी सारवजनिक सेवा के निमित से ही मिली थी फिर मेरे मन में तो मुवक्किलों और दूसरे साथियों के बीज कोई भेद नहीं था खास खास सभी मुवक्किल सारवजनिक कामों में भी मदद देने वाले थे साथ ही इन भेटों में से 50 गिन्यों का एक हार कस्तूर बाई के लिए था पर वह वस्तु भी मेरी सेवा के कारण ही मिली थी इसलिए वह दूसरी भेटों से अलग नहीं की जा सकती थी जिस शाम को इन में से मुख्य भेटे मिली थी वह रात मैंने पागल की तरह जाग कर बिताई मैं अपने कमरे में चक्कर काटता रहा पर उलजन किसी तरह सुलजती ना थी सैकड़ों की कीमत के उपहारों को छोड़ना कठिन मालूम होता था रखना उससे भी अधिक कठिन लगता था मन प्रश्न करता मैं शायद भेटों को पचा जाऊं पर मेरे बच्चों का क्या होगा इस्तरी का क्या होगा उन्हें शिक्षा तो सेवा की मिलती थी उठियां कौन पहनता मैं उस समय भी गहनों गांठों का मोख छोड़ने का उपदेश औरों को दिया करता था अब इन गहनों और जवाहरात का मैं क्या करता मैं इस निड़ने पर पहुचा कि मुझे ये चीज नहीं रखनी चाहिए पारसी रुस्तम जी आदी को इन गहनों का ट्रस्टी नियुक्त करके उनके नाम लिखे जाने वाले पत्र का मस्विदा मैंने तयार किया और सबेरे इस्त्री पुत्रादी से सलाह करके अपना बोज हलका करने का निश्चे किया मैं जानता था कि धर्म पत्मी को समझाना कठिन होगा बच्चों को समझाने में जरा भी कठिनाई नहीं होगी इसका मुझे विश्वास था अता उन्हें इस मामले में वकील बनाने का मैंने निश्चे किया लड़के तो तुरंट समझ गए उन्होंने कहा हमें इन गहनों की आवश्रक्ता नहीं है हमें ये सब लोटा ही देने चाहिए और जीवन में कभी हमें इन वस्तियों की आवश्रक्ता हुई तो क्या हम सोयम ना खरीच सकेंगे मैं खुश हुआ मैंने पूछा तो तुम अपनी मा को समझाओगे न जरूर जरूर ये हमारा काम समझी उसे कौन ये गहनने पहनने है वह तो हमारे लिए ही रखना चाहती है हमें उनकी जरूरत नहीं है फिर वह हट क्यों करेंगी पर काम जितना सोचा था उससे अधिक कठन सिद्ध हुआ भले आपको जरूरत न हो और आपके लड़कों को भी न हो बच्चों को तो जिस रास्ते लगा दो उसी रास्ते में लग जाते हैं भले मुझे ना पहनने दें पर मेरी बवूओं को क्या होगा उनके तो ये चीजें काम आएंगी न और कौन जानता है कल क्या होगा इतने प्रेम से दी गई चीजें वापस नहीं दी जा सकती पत्नी की वाग धारा चली और उसके साथ अश्रुधारा मिल गई बच्चे द्रिड रहे मुझे तो डिगना था ही नहीं मैंने धीरे से कहा लड़कों का ब्याद तो होने दो हमें कौन उन्हें बच्पन में ब्याहना है बड़े होने पर तो ये स्वें ही जो चाहेंगे करेंगे और हमें कहां गहनों की शौकीन बववें खोजनी है इतने पर भी कुछ कराना ही पड़ा तो मैं कहां चला जाओंगा जानती हूँ आपको मेरे गहने भी तो आपने ही लिये थे न जिन्होंने मुझे सुक से ना पहनने दिये वो मेरी बहुओं के लिए क्या लाएंगे लड़कों को आप अभी से बैरागी बना रहे हैं ये गहने वापस नहीं दिये जा सकते और मेरे हार पर आपको क्या अधिकार है मैंने पूछा पर या हार तो तुम्हारी सेवा के बदले मिला है या मेरी सेवा के बदले कुछ भी हो आपकी सेवा मेरी सेवा ही हुई मुझे आपने रात दिन जो मजदूरी करवाई वक्या सेवा में शुमार ना होगी मुझे रुला कर भी आपने हर किसी को घर में ठैराया और उसकी चाकरी करवाई उसे क्या कहेंगे ये सारे बाण नुकिले थे इन में से कुछ चुबते भी थे पर गहने तो मुझे वापस करने ही थे बहुत सी बातों में मैं जैसे तैसे कस्तूर्बा की सहमती प्राप्त कर सका 1896 में और 1901 में मिली हुई भेंटे मैंने लोटा दी उनका ट्रस्ट बना और सारवजनिक काम के लिए उनका उप्योग मेरी अत्वा ट्रस्टियों की इच्छा के अनुसार किया जाए इस शर्ट के साथ वे बैंक में रख दी गई इन गहनों को बेचने के निमित से मैं कई बार पैसे इखटा कर सका हूँ आज भी आपत्ति कोश के रूप में यधन मौजूद है और उसमें व्रिद्धी होती रहती है अपने इस कारे पर मुझे कभी पाच्चाताप नहीं हुआ दिन बीतने पर कस्तूर्बा को भी इसके और चित्ति की प्रतीती हो गए इससे हम बहुत से लालचों से बच गए हैं मेरा यह मत बना है कि सार्वजनिक सेवक के लिए निजी भेटें नहीं हो सकती इस प्रकार मैं देश जाने के लिए विदा हुआ रास्ते में मौरिशस पड़ता था वहां जहाज लंबे समय तक ठहरा था इसलिए मैं मौरिशस में उत्रा और वहां की स्थिती की ठीक ठीक जानकारी प्राप्त कर ली एक रात मैंने वहां के गवर्नर सर चार्ल्स ब्रूस के यहां बिताई थी हिंदुस्तान पहुचने पड़ थोड़ा समय मैंने घूमने फिरने में बिताया यह सन 1901 का जवाना था उस साल की कॉंग्रेस कलकते में होने वाली थी दीनशा एदल जी वाच्छा उसके अध्यक्ष थे मुझे तो कॉंग्रेस में तो जाना ही था कॉंग्रेस का यह मेरा पहला अनुभव था बंबई से जिस गाड़े में सर फिरोज शाह महता रवाना हुए उसी में मैं भी गया था मुझे उनसे दक्षन अफ्रीका के बारे में बातें करनी थी उनके डब्बे में एक स्टेशन तक जाने की मुझे अनुमती मिली थी उन्होंने तो खास सलून का प्रबंद किया था उनके शाही खर्च और ठाट बाट से मैं परिचित था जिस स्टेशन पर उनके डब्बे में जाने की अनुमती मिली थी उस स्टेशन पर मैं उसमें पहुंचा उस समय उनके डिब्बे में तब के दीनशाजी और तब के चिमनलाल सेतलवाड इन दोनों को सर की उपाद्धी बाद में मिली थी, बैठे थे। मैं तो सुनकर दंग ही रह गया, सर चिमनलाल ने हां में हां मिलाई, सर दीनशाज ने मेरी और दयार ददिश्टी से देखा, मैंने समझाने का कुछ प्रयत्न किया, परन्तु बंबई के बेताज बादशा को मेरे समान आदमी क्या समझा सकता था, मैंने इतने से ही संतोश माना कि मुझे कॉंग्रेस में प्रस्ताव पेश करने दिया जाएगा, सर दीनशाज वाच्छा मेरा उत्साह बढ़ाने के लिए बोले, गांधी, प्रस्ताव लिखकर मुझे बताना भला, मैंने उनका उपकार माना, दूसरे स्टेशन पर जो ही गाड़ी खड़ी हुई, मैं भा से प्रतिनीधी ठहराए गए थे, मेरे सौभाग्य से जिस विभाग में मैं था, उसी में लोकमान्य तिलक भी ठहरे हुए थे, मुझे याद पड़ता है कि वे एक दिन बाद पहुँचे थे, जहां लोकमान्य हो, वहां छोटा सा दरबार तो लगी जाता था, मैं चितरकार होता, तो जिस खटिया पर वे बैठते थे, उसका चितर खींच लेता, उस जगा का और उसकी बैठक का आज भी मुझे इतना स्पष्ट स्मरण है, उनसे मिलने आने वाले अंगिनत लोगों में से एक ही नाम मुझे अब याद है, अमरित बाजार पत्रिका के मोती बाबु, उन दोनों का खिल खिला कर हसना और राज करताओं के अन्याय के विशय में उनकी बातें भूलने योग्य नहीं हैं, लेकिन वहा की विवस्था को थोड़ा देखें, स्वयम सेवक एक दूसरे से टकराते रहते थे, जो काम जिसे सौंपा जाता, वह स्वयम उसे नहीं करता वह तुरंद दूसरे को पुकारता था, दूसरा तीसरे को, बेचारा प्रतिनिधी तो ना तीन में होता ना तेरा में, मैंने अनेक स्वयम सेवकों से दोस्ती की, उनसे दक्षन अफरीका की कुछ बातें की, इससे वे जरा शर्मिंदा हुए, मैंने उन्हें सेवा का मर्म सम जाने का प्रयत नि किया, वे कुछ समझे, पर सेवा की अभिरुची कुकुर्बुत्ते की तरह बात की बात में तो उत्पन्य नहीं होती, उनके लिए इच्छा चाहिए और बाद में अभ्यास, इन भोले और भले स्वयम सेवकों में इच्छा तो बहुत थी, पर तालीम और अभ्यास वे कहां से पाते, कॉंग्रेस साल में तीन दिन के लिए इखटा होकर फिर सो जाती थी, साल में तीन दिन की तालीम से कितना सीखा जा सकता था, जैसे स्वयम सेवक थे, वैसे ही प्रतिनी धी थे, उन्हें भी इतने ही दिनों की तालीम मिलती थी, वे अपने हाथ स अपना कोई भी काम ना करते थे सब बातों में उनके हुक्म छूटते रहते थे स्वयम सेवक यह लाओ स्वयम सेवक वह लाओ चला ही करता था अखा भारत गुजरात के एक भक्त कवी जिनोंने अपने एक छपपे में छुआ छूत को आभण छेट अधकेरों अंग कहकर उसका विरोध किया है और कहा है कि हिंदु धर्म में अस्प्रिश्रिता के लिए कोई स्थान नहीं है उनके अधकेरां अंग अतिरिप्त अंग का भी ठीक ठाक अनुभव हुआ छुआ छूत को मानने वाले वहां बहुत लोग थे द्रावडी रसोई बिलकुल अलग थी उन प्रतिनिधियों को तो द्रिश्टी दोश भी लगता था उनके लिए कॉलेज के आहाते में चटाईयों का रसोई घर बनाया गया था उसमें धुआ इतना रहता था कि आदमी का दम घुट जाए खाना पीना सब उसी के अंदर रसोई गर क्या था एक तिजोरी थी वह कहीं से भी खुला ना था मुझे यावण धर्म उल्टा लगा कॉंग्रेस में आने वाले प्रतिनिधी जब इतनी छुआ छूत रखते हैं तो उन्हें भेजने वाले लोग कितनी रखते होंगे इस प्रकार का त्रहराशिक लगाने से जो उत्तर मिला उस पर मैंने एक लंबी सांस ली गंदगी की हद नहीं थी चारों तरफ पानी ही पानी फैल रहा था पखाने कम थे उनकी दुरगंद की याद आज भी मुझे हैरान करती है मैंने एक स्वयम सेवक को यह सब दिखाया उसने साफ इनकार करते हुए कहा यह तो भंगी का काम है मैं जाडू मांगा वह मेरा मुह ताकता रह गया मैंने जाडू खोज निकाला पखाना साफ किया पर या तो मेरी अपनी सुविधा के लिए हुआ भीड इतनी जादा थी और पखाने इतने कम थे कि हर बार के उप्योग के बाद उनकी सफाई होनी जरूरी थी या मेरी शक्ती के बाहर की बात थी इसलिए मैंने अपने लायक सुविधा करके संतोश माना मैंने देखा कि दूसरों को यह गंदिगी जरा भी अखरती न थी पर बात यहीं खत्म नहीं होती रात के समय कोई न कोई तो कमरे के सामने वाले बरामदे में ही निपट लेते थे सवेरे स्वयम सेवकों को मैंने मैला दिखाया कोई साफ करने को तयार न था उसे साफ करने का सम्मान भी मैंने ही प्राप्त किया यद्यपी अब इन बातों में बहुत सुधार हो गया है फिर भी अविचारी प्रतिनी धी अब तक कॉंग्रेस के शिवर को जहां तहां मल त्याग करके गंदा करते हैं और अब स्वयम सेवक उसे साफ करने के लिए तयार नहीं होते मैंने देखा कि अगर ऐसी गंदगी में कॉंग्रेस की बैठक अधिक दिनों तक जारी रहती तो अवश्च बीमारी फैल जाती चौदा क्लर्क और बैरा तो सेवा करूं और अनुभव लूँ जिस दिन हम पहुँचे उसी दिन नहाद होकर मैं कॉंग्रेस के कार्याले में कया श्री भूपेंदर नात बसू और श्री गोशाल मंत्री थे मैं भूपेंदर बाबु के पास पहुँचा और सेवा की मांग की उन्होंने मेरी ओर देखा और बोले मेरे पास तो कोई काम नहीं है पर शायद मिस्टर गोशाल आपको कुछ काम दे सकेंगे उनके पास जाईए मैं गोशाल बाबु के पास गया उन्होंने मुझे ध्यान से देखा और जरा हस कर मुझ से पूचआ मेरे पास तो कलर्क का काम है आप करेंगे मैंने उत्तर दिया अवश्य करूँगा मेरी शक्ती से बाहर ना हो ऐसा हर काम करने के लिए मैं आपके पास आया हूँ नौजवान यही सच्ची भावना है और पास बगल में खड़े स्वयम सेवकों की ओर देखकर बोले सुनते हो यह यह वह क्या कह रहा है फिर मेरी ओर मुड़कर बोले तो देखी यह तो पत्रों का है धेर और यह मेरे सामने है कुरसी इस पर आप बैठिये आप देखते हैं कि मेरे पास सैकड़ों आदमी आते रहते हैं मैं उनसे मिलूँ या इन बेकार पत्र लिखने वालों को उनके पत्रों का जवाब लिखूँ मेरे पास ऐसे किलर्क नहीं है जिनसे मैं ये काम ले सकूँ पर आप सब को देख जाईए जिसकी पहुँच भेजना उचित समझें उसकी पहुँच भेज दीजिए जिसके जवाब के बारे में मुझसे पूछना जरूरी समझें मुझसे पूछ लीजिए मैं तो इस विश्वास से मुगध हो गया श्री घोशाल मुझे पहचानते ना थे नाम धाम जानने का काम तो उन्होंने बाद में किया पत्रों का धेर साफ करने का काम मुझे बहुत आसान लगा अपने सामने रखे हुए धेर को मैंने तुरंत निप्टा दिया घोशाल बाबु खुश हुए उनका सभाव बातू नहीं था मैं देखता था बातों में वे अपना बहुत समय बिता देते थे मेरा इतिहास जानने के बाद तो मुझे कलर का काम सौपने के लिए वे कुछ लज्जित हुए पर मैंने उन्हें निश्चिंद कर दिया कहां आप और कहां मैं आप कॉंगरिस के पुराने सेवक हैं मेरे गुरु जन हैं मैं एक अनुभव ही नव्यूवक हूँ यह काम सौपकर आपने मुझे पर उपकार ही किया है योगि मुझे कॉंगरिस में काम करना है उसके कामकाज की समझने का आपने मुझे अलब्य अफसर दिया है गोशाल बाबु बोले असल में यही सच्ची वृत्ती है पर आज के नव्युवा किसे नहीं मानते वैसे तो कॉंग्रिस को उसके जन्म से जानता हूं उसे जन्म देने में मिस्टर हूम के साथ मेरा भी हिस्सा था हमारे बीच अच्छी मित्रता हो गई दोपहर के भोजन में उन्होंने मुझे अपने साथ ही रखा गोशाल बाबु के बटन भी बैरा लगता था या देखकर बैरे का काम मैंने ही ले लिया मुझे वह पसंद था बड़ों के प्रती मेरे मन में बहुत आदर था जब भे मेरी वृत्ती समझ गए तो अपनी नीजी सेवा के सारे काम मुझे से लेने लगे बटन लगाते समय मुझे मुझे मुस्कुरा कर कहते देखिए ना कंग्रेस के सेवक को बटन लगाने का भी समय नहीं मिलता योखि उस समय भी उसे काम रहता है इस भोलेपन पे मुझे हसी तु आई पर ऐसी सेवा के प्रती मन में थोड़ी अरुची उत्पन्न न हुई और मुझे जो लाब हुआ उसकी तो कीमत आंकी ही नहीं जा सकती कुछी दिनों में मुझे कॉंग्रेस की विवस्था का ग्यान हो गया कई नेताओं से भेट हुई गोखले, सुरेंदरनाथ, आधी, योद्धा आते जाते रहते थे मैं उनकी रीती नीती देख सका वहाँ समय की जो बरबादी होती थी उसे भी मैंने अनुभव किया अंग्रेजी भाशा का प्राबल्ले भी देखा इससे उस समय भी मुझे दुख हुआ था मैंने देखा कि एक आदमी से हो सकने वाले काम में अनेक आदमी लग जाते थे और ये भी देखा कि कितने ही महत्वपूर्ण काम कोई करता ही न था मेरा मन इस सारी स्थिति की टीका किया करता था परचित उधार था इसलिए वब्मान लेता था कि जो हो रहा है उसमें अधिक सुधार करना संभव न होगा फलता मन में किसी के प्रती अरूची पैदा न होती थी पंदरा कॉंग्रेस में कॉंग्रेस का अधिवेशन शुरू हुआ पंडाल का भव्य द्रिश्य, स्वयम सेवकों की खतारें, मंच पर नेताओं की उपस्ति थी इत्यादी देखकर मैं घबरा गया इस सभा में मेरा पता कहां लगेगा ये सोचकर मैं अकुला उठा सभापती का भाशन तो एक पुस्तक ही थी इस्थिती ऐसी नहीं थी कि वह पूरा पढ़ा जा सके अताह उसके कुछ अंच ही पढ़े गए बाद में विशय निर्वाचनी समीती के सदस से चुने गए उसमें गोखले मुझे ले गए थे सर फिरोज शाँ ने मेरा प्रस्ताओ लेने की स्विक्रिती तो दी थी पर उसे कॉंग्रेस की विशय निर्वाचनी समीती में कौन प्रस्तुत करेगा गब करेगा ये सोचता हुआ मैं समीती में बैठा रहा हर एक प्रस्ताओ पर लंबे-लंबे भाशन होते थे सब अंग्रेजी में हर एक के साथ प्रसिद व्यक्तियों के नाम जुड़े होते थे इस नकार खाने में मेरी तूती की आवाज कौन सुनेगा जो जो रात बीटती जाती थी त्यों त्यों मेरा दिल धड़कता जाता था मुझे याद आ रहा है कि अंत में पेश होने वाले प्रस्ताओ आज कल के विमानों की गति से चल रहे थे सब कोई भागने की तयारी में था रात के ग्यारा बज़ रहे थे मुझे में बोलने की हिम्मत ना थी मैं गोखले से मिल चुका था और उन्होंने मेरा प्रस्ताव देख लिया था उनकी कुरसी के पास जाकर मैंने धीरे से कहा मेरे लिए कुछ कीजिएगा उन्होंने कहा आपके प्रस्ताव को मैं भूला नहीं हूँ यहां की उतावली आप देख रहे हैं पर इस प्रस्ताव को भूलने नहीं दूँगा सर फिरोज शा बोले कहिए सब काम निपट गया न गोखले बोल उठे दक्षण अफ्रीका का प्रस्ताव तो बाकी ही है मिस्टर गांधी कब से बैठे राद देख रहे हैं सर फिरोज शा ने पूछा आप उस प्रस्ताव को देख चुके हैं हाँ आपको वो पसंद आया काफी अच्छा है तो गांधी पढ़ो मैंने कामते हुए प्रस्ताव पढ़ सुनाया गोखले ने उसका समर्थन किया सब बोल उठे सर्व सम्मती से पास वाच्छा बोले गांधी तुम पांच मिनट लेना इस द्रिश्च से मुझे प्रसन्यता ना हुई किसी ने भी प्रस्ताव को समझने का कष्ट नहीं उठाया सब जल्दी में थे गोखले ने प्रस्ताव देख लिया था इसलिए दूसरों को देखने सुनने की आवर्शक्ता प्रतीत ना हुई सवेरा हुआ मुझे तो अपने भाशन की फिक्र थी पांच मिनट में क्या बोलूँगा मैंने तयारी तो अच्छी कर ली थी पर उप्युक्त शब्द सूजते ना थे लिखित भाशन न पढ़ने का मेरा निश्चय था और ऐसा प्रतीत हुआ कि दक्षिड अफ्रीका में भाशन करने की जो स्वास्तता मुझ में आई थी उसे मैं यहां खो बैठा था मेरे प्रस्ताव का समय आने पर सर दीन्शा ने मेरा नाम पुकारा मैं खड़ा हुआ मेरा सर चक्राने लगा जैसे तैसे मैंने प्रस्ताव पढ़ा किसी कवी ने अपनी कविता छपा कर सब प्रतिनिधियों में बाटी थी उसमें परदेश जाने की और समुद्र यात्रा की स्तुती थी वह मैंने पड़ सुनाई और अफरीका के दुखों की थोड़ी चर्चा की इतने में सर दीन्शा की घंटी बजी मुझे विश्वास था कि मैंने अभी पांच मिनट पूरें नहीं किये हैं मुझे पता न था कि ये घंटी मुझे चेताने के लिए दो मिनट पहले ही बजा दी गई थी मैंने बहुतों को आधाद पौने-पौने घंटे बोलते देखा था और घंटी नहीं बजी थी मुझे दुख तो हुआ घंटी बचते ही मैं बैठ गया पर उक्त कावे में सर्फिरोज शाह को उत्तर मिल गया ऐसा मेरी अल्प बुद्धी ने उस समय मान लिया प्रस्ताव पास होने के बारे में तो पूछना ही क्या था उन दिनों दर्शक और प्रतिनिधी का भेद क्वचित ही किया जाता था प्रस्तावों का विरोध करने का कोई प्रश्ण ही नहीं था सारे प्रस्ताव सर्व सम्मती से पास होते थे मेरा प्रस्ताव भी इसी तरह पास हुआ इसलिए मुझे प्रस्ताव का महत्व नहीं जान पड़ा फिर भी कॉंग्रेस में मेरा प्रस्ताव पास हुआ का दरवार कॉंग्रेस अधिवेशन समाप्त हुआ पर मुझे तो दक्षिन अफरीका के लिए कलकत्ते में रहकर चेम्बर अफ कॉमर्स एत्यादी मंडलों से मिलना था इसलिए मैं कलकत्ते में एक महीना ठहरा इस बार मैंने होटल में ठहरने के बदले परिचय प्राप्त करके इंडिया कलब में ठहरने की विवस्था की इस कलब में अगरगन्य भारती उत्रा करते थे इससे मेरे मन में यह लोब था कि उनसे मेल जोल बढ़ा कर मैं उनमें दक्षिन अफरीका के काम के लिए दिल्चस्पी पैदा कर सकूँ इस कलब में गोखले हमेशा तो नहीं पर कभी-कभी बिलियर्ड खेनने आया करते थे जैसे ही उन्हें पता चला कि मैं कलकत्ते में ठहरने वाला हूँ उन्होंने मुझे अपने साथ रहने के लिए निमंत्रित किया मैंने उनका निमंत्रण साभार स्विकार किया पर मुझे अपने आप वहां जाना ठीक ना लगा एक दो दिन बाट जोहता रहा इतने में गोखले खुद आकर मुझे अपने साथ ले गए मेरा संकोच देखकर उन्होंने कहा गांधी तुमें इस देश में रहना है अते वैसी शरम से काम नहीं चलेगा जितने अधिक लोगों के साथ मेल जोल बढ़ा सको तुमें बढ़ाना चाहिए मुझे तुमसे कॉंग्रिस का काम लेना है गोखले के स्थान पर जाने से पहले इंडिया कलब का एक अनुभव यहां देता हूँ उन्ही दिनों लॉर्ड करजन का धरबार हुआ उसमें जाने वाले कोई राजा महाराजा इस कलब में ठैरे हुए थे कलब में तो मैं हमेशा सुन्दर बंगाली धोती कुर्ता और चादर की पोशाक में देखता था आज उन्होंने पतलून, चोगा और चमकीले बूट पहने थे यह देखकर मुझे दुख हुआ और मैंने इस परिवर्तन का कारण पूछा जवाब मिला हमारा दुख हम ही जानते हैं अपनी संपत्ति और अपनी उपाधियों को सुरक्षित रखने के लिए हमें जो अपमान सहने पढ़ते हैं उन्हें आप कैसे जान सकते हैं पर यह खानसामे जैसी पगड़ी और यह बूट किसके लिए हमें और खानसामों में आपने क्या फर्क देखा वे हमारे खानसामा हैं तो हम लौट करजन के खानसामा हैं यदि मैं दर्बार में अनुपस्तित रहूं तो मुझको उसका दंड बुकता ना पड़े अपनी साधारन पोशाक पहन कर जाओं तो वह अपराद माना जाएगा और वहाँ जाकर भी क्या मुझे लौट करजन से बाते करने का अफसर मिलेगा कदापी नहीं मुझे इस स्पष्ट वक्ता भाई पर दया आई ऐसे ही प्रसंग वाला एक और दर्बार मुझे याद आ रहा है जब काशी के हिंदू विश्व विद्यालय की नीव लौड हार्डिंग के हाथों रखी गई तब उनका दर्बार हुआ था उसमें राजा महाराजा तो आई ही थे भारत भूशन मालवी जी ने मुझसे भी उसमें उपस्थित रहने का विशेश आगरह किया था मैं वहाँ गया था केवल इस्तरियों को ही शोभा देने वाली राजा महाराजाओं की पोशा के देख कर मुझे दुख हुआ रेश्मी पाजा में, रेश्मी अंगरके और गले में हीरे मोति की मालाएं, हाथ पर बाजू बन और पगड़ी पर हीरे मोति की जालरें इन सब के साथ कमर में सोने की मूठ वाली तलवार लटकी थी किसे ने बताया कि ये चीजें उनके राज ज्यादिखार की नहीं बलकि उनकी गोलामी की निशानिया थी मैं मानता था कि ऐसे नामर्दी सूचक आभूशन वे स्वेच्छा से पहनते होंगे पर मुझे पता चला कि ऐसे सम्मेलनों में अपने सब मूलेवान आभूशन पहन कर जाना राजाओं के लिए अनिवारे था मुझे यह भी मालूम हुआ कि कईयों को ऐसे आभूशन पहनने से घ्रणा थी और ऐसे दरबार के अफसर को छोड़ कर अन्य किसी अफसर पर वे इन गहनों को पहनते भी न थे इस बात में कितनी सच्चाई थी सो मैं नहीं जानता वे दूसरे अफसरों पर पहनते हों क्या वाइसरोय के दरबार में और क्या दूसरी जगा औरतों को ही शोभा देने वाले आभूशन पहन कर जाना पड़े यही पर्याप्त दुख की बात है। धन, सत्ता और मान मनुष्य से कितने पाप और अनर्थ कराते हैं। सत्रा, गोखले के साथ एक महीना, एक पहले ही दिन से गोखले ने मुझे यह अनुभव न करने दिया कि मैं महमान हूँ। उन्होंने मुझे अपने सगे भाई की तरह रखा, मेरी सब आवश्यक्ताएं जान ली और उनके अनुकूल सारी विवस्था कर दी। स्वभागे से मेरी आवश्यक्ताएं थोड़ी ही थी। मैंने अपना सब काम स्वयम कर लेने की आदत डाली थी। इसलिए मुझे दूसरों से बहुत थोड़ी सेवा लेनी होती थी। स्वावलंबन की मेरी इस आदत की, उस समय की मेरी पोशाक आदी की, सफाई की, मेरे उद्धम की और मेरी नियमित्ता की उन पर गहरी छाप पड़ी। और इन सब की वे इतनी तारीव करते थे कि मैं घबरा उठता था। मुझे यह अनुभव ना हुआ कि उनके पास मुझसे छिपा कर रखने लायक कोई बात थी। जो भी बड़े आदमी उनसे मिलने आते उनका मुझसे परिचय कराते थे। ऐसे परिचयों में आज मेरी आखों के सामने सबसे अधिक डॉक्टर प्रफुल चंदराय आते हैं। वे गोखले के मकान के पास ही रहते थे और कह सकता हूं कि लगभग रोज ही उनसे मिलने आते थे। ये प्रोफेसर राये हैं। इन्होंने हर महीने 800 रुपे मिलते हैं। ये अपने खर्च के लिए 40 रुपे रखकर बाकी सब सारवजनिक कामों में देते हैं। इन्होंने ब भूशा उनकी तब थी लगभग वही आज है। हाँ आज वे खादी पहनते हैं। उस समय खादी थी ही नहीं। सुदेशी मिलके कपड़े रहे होंगे। गोखले और प्रोफेसर राये की बातचीत सुनते हुए मुझे त्रिप्ती ही न होती थी। क्योंकि उनकी बातें दे काम करने की रीती से मुझे जितना आनंद हुआ उतनी ही शिक्षा भी मिली। वे अपना एक खण भी व्यर्थ नहीं जाने देते थे। मैंने अनुभव किया कि उनके सारे देशकारे के निमित से ही थे। सारी चर्चाएं भी देशकारे के खातिर ही होती थी। उनकी बातों वे एक ही जवाब देते थे। आप ये काम कीजे, मुझे अपना काम करने दीजे। मुझे तो देश की स्वाधिनता प्राप्त करनी है। उनके मिलने पर ही मुझे कुछ दूसरा सूजेगा। इस समय तो इस काम से मेरे पास एक शन भी बाकी नहीं बचता। रानाडे के प् वे उसे हमेशा मनाते थे। उस समय वहाँ मेरे सिवाव उनके मित्र प्रोफेसर काथवटे और दूसरे एक सजञन थे जो सब जज थे। इनको उन्होंने जयनती मनाने के लिए निमंत्रित किया। और इस अफसर पर उन्होंने हमें रानाडे के आनेक संस्मरण सुनाय। र अपने मुवक्किल की वे कितनी चिंता रखते थे इसके द्रिष्टांत के रूप में यह किस्सा सुनाया कि एक बार रोज की ट्रेन छूट जाने पर वे किस तरह स्पेशल ट्रेन से अदालत पहुँचे थे। पर लोगों को इतना विश्वास था कि सब उनके निर्ने को स्विकार करते थे। यह सब वर्णन करते हुए गोखले के हर्ष की सीमा न रहती थी। गोखले घोडा गाली रखते थे। मैंने उनसे इसकी शिकायत की। मैं उनकी कठिनाईया समझ नहीं सका था। पूछा आप सब्सक्राइब गूंते देखकर मुझे इर्षा होती है पर मैं वैसा नहीं कर सकता। जितने लोग मुझे पहचानते हैं उतने ही जब तुम्हें पहचानने लगेंगे तब तुम्हारे लिए भी ट्रॉम में घूमना असंभव तो नहीं कठन अवश्य हो जाएगा। नेता जो कुछ करते हैं सो मौझ शौक के लिए ही करते हैं ये मानने का कोई कारण नहीं है। तुम्हारी सादगी मुझे पसंद है, मैं यथा संभव सादगी से ही रहता हूँ। पर तुम निश्चित मानना कि मुझ जैसों के लिए कुछ खर्च अनिवार है। इस तरह मेरी ये बीमार रहे तो इसमें आश्चर्य क्या क्या देश के काम में से व्यायाम के लिए भी फुर्सत नहीं मिल सकती जवाब मिला तुम मुझे किस समय फुर्सत में देखते हो कि मैं गूमने जा सकूँ मेरे मन में गोखले के लिए इतना आदर था कि मैं उन्हें प्रत्युत्तर नह काले बिना नहीं रहते उसी तरह व्यायाम का समय भी हमें निकालना चाहिए मेरी यह नंब्र राय है कि इससे देश की सेवा अधिक ही होती है कम नहीं अठारा गोखले के साथ एक महीना दो गोखले की छाया तले रहकर मैंने सारा समय घर में बैठ कर नहीं बिताया दक्षिन अफ्रीका के अपने इसाई मित्रों से मैंने कहा था कि मैं हिंदुस्तान के इसाईयों से मिलूँगा और उनकी स्थिती की जानकारी प्राप्त करूँगा मैंने काली चर्णम बैनर जी का नाम सुना था वे कांग्रेस के कामों में से अगुआ बनकर हांद बटाते थे इसलिए मेरे मन में उनके प्रती आदर था ताधारन हिंदुस्तानी इसाई कांग्रेस से और हिंदु मुसल्मानों से अलग रहा करते थे इसलिए उनके प्रती मेरे मन में जो अविश्वास था, वा काली चर्ण बैनर जी के प्रती नहीं था मैंने उनसे मिलने के बारे में गोखले से चर्चा की उन्होंने कहा, वहां जाकर क्या पाओगे, वे बहुत भले आदमी हैं पर मेरा ख्याल है कि वे तुम्हें संतोश नहीं दे सकेंगे, मैं उन्हें भली भाती जानता हूँ, फिर भी तुम्हें जाना हो तो शौक से जाओ मैंने समय मांगा, उन्होंने तुरंट समय दिया और मैं गया, उनके घर उनकी धर्म पतनी मिर्तिव शया पर पड़ी थी, घर सादा था, कॉंग्रेस में उनको कोट पतलून में देखा था, पर घर में उन्हें बंगाली धोती और कुर्ता पहने देखा, यह सादगी मुझे पसंद आई, उन दिनों मैं स्वयम पार्सी कोट पतलून पहनता था, फिर भी मुझे उनकी यह पोशाक और सादगी बहुत पसंद पड़ी, मैंने उनका समय ना गवानते हुए अपनी उल्जने पेश की, उन्होंने मुझ से पूछा, आप मानते हैं कि हम अपने साथ पाप लेकर पैदा होते हैं, मैंने कहा, जी हाँ, तो इस मूल पाप का निवारण हिंदु धर्म में नहीं है, जबकि हिसाई धर्म में है, ये कहकर वे बोले, पाप का बदला मौत है, बाइबिल कहती है कि इस मौत से बचने का मार्ग इसा की शरण है, मैंने भगवत गीता के भक् इस भेंट से मुझे लाब ही हुआ मैं ये कह सकता हूँ कि इसी महीने में मैंने कलकत्ते की एक-एक गली छान डाली अधिकांच काम मैं पैदल चल कर करता था इनी दिनों मैं न्यायव मूर्ती मित्र से मिला सर गुरुदास बैनर जी से मिला दक्षिन अफ्रीका के काम के लिए उनकी साहेता की आवश्चकता थी उनी दिनों मैंने राजा सर प्यारी मोहन मुखर जी के भी दर्शन किये काली चरण बैनर जी ने मुझ से काली मंदिर की चर्चा की थी वह मंदिर देखने की मेरी तीवर इच्छा थी पुस्तक में मैंने उसका वर्णन पढ़ा था इससे एक दिन मैं वहाँ जा पहुचा नयमूर्ती का मकान उसी महले में था अतेव जिस दिन उनसे मिला उसी दिन काली मंदिर भी गया रास्ते में बलिदान के लिए बकरों की लंबी खतार चली जा रही थी एक बाबा जी चपुद्रे पर बैठे थे उन्होंने मुझे बुला कर पूचा क्यों बेटा कहां जाते हो मैंने समुचित उत्तर दिया उन्होंने मुझे और मेरे साथियों को बैठने के लिए कहा हम बैठ गये मैंने पूचा इन बकरों के बलिदान को आप धर्म मानते हैं जीव की हत्या को कौन धर्म मानता है तो आप यहां बैठ कर लोगों को समझाते क्यों नहीं ये काम हमारा नहीं है हम तो यहां बैठ कर भगवद भक्ती करते हैं पर इसके लिए आपको कोई दूसरी जगा न मिली हम साधुओं का इससे क्या मतलब। मैंने समवाद आगे नहीं बढ़ाया। हम मंदिर में पहुँचे। सामने लहू की नदी बह रही थी। दर्शनों के लिए खड़े रहने की मेरी इच्छा न रही। मैं बहुत अकुलाया, बेचैन हुआ। वद्रिश्य मैं अब तक भूल नहीं सका हूँ। उसी दिन मुझे एक बंगाली सभा का निमंत्रन मिला था। मा मैंने एक सज्जन से इस क्रूर पूजा की चर्चा की। उन्होंने कहा, हमारा ख्याल ये है कि वहाँ जो नगाड़े वगरा बज़ते हैं, उनके कोला हल में बकरों को चाहे जैसे भी मारो, उन्हें कोई पीला नहीं होती। उनका ये विचार मेरे गले ना उत्रा। मैंने उस सज्जन से कहा, कि यदि बकरों की जबान होती तो वे दूसरी ही बात कहते। मैंने अनुभफ किया कि यह क्रूर रिवाज बंद होना चाहिए। बुध देव वाली कथा मुझे याद आई, पर मैंने देखा कि यह काम मेरी शक्ती से बाहर है। उस समय मेरे जो विचार थे वे आज भी हैं। मेरे ख्याल से बकरों के जीवन का मूल्य मनुष के जीवन से कम नहीं है। मनुष देख को निभाने के लिए मैं बकरे की देख लेने को तयार ना होंगा। मैं यह मानता हूँ कि जो जीव जितना अधिक अपंग है उतना ही उसे मनुष्य की कुरूरता से बचने के लिए मनुष्य का आश्रय पाने का अधिक अधिकार है। पर वैसी योगिता के अभाव में मनुष्य आश्रय देने में असमर्थ है। बकरों को इस पाप पूर्ण होम से बचाने के लिए जितनी आत्म शुद्धी और त्याग मुझ में है उससे कहीं अधिक की मुझे आवश्यक्ता है। जान पड़ता है कि अभी तो उस शुद्धी और त्याग का रटन करते हुए ही मुझे मरना होगा। मैं यह प्राठना निरंतर करता रहता हूँ कि ऐसा कोई तेजस्वी पुरुष और ऐसी कोई तेजस्वनी सती उत्पन हो जो इस महा पातक में से मनुष्य को बचावे, निर्दोश प्राणियों की रक्षा करे और मंदिर को शुद्ध करे। ज्यानी, बुद्धिशाली, त काली माता के निमित से होने वाला विक्राल यग्य देख कर बंगाली जीवन को जानने की मेरी इच्छा बढ़ गई। ब्रह्म समाज के बारे में तो मैं काफी पढ़ सुन चुका था, मैं प्रताप चंद्र मजूमदार का जीवन वितान्त थोड़ा जानता था, उनके व्या ब्रह्म समाज और आदी ब्रह्म समाज का भेद जाना, पंडित विश्वनात शास्त्री के दर्शन किये, महर्शी देवेंद्रनाथ ठाकुर के दर्शनों के लिए मैं प्रोफेसर काथवटे के साथ गया, पर वे उन दिनों किसी से मिलते ना थे, इससे उनके दर्शन न हो स उनके यहां ब्रह्म समाज का उत्सव था, उसमें सम्मिलित होने का निमंत्रण पाकर हम लोग वहां गए थे और वहां उच्च कोटी का बंगाली संगीत सुन पाए थे, तब ही से बंगाली संगीत के प्रती मेरा अनुराग बढ़ गया, ब्रह्म समाज का यथा संभव निर कि मैं पूरा चला था या आधा, मठ का एकांत स्थान मुझे अच्छा लगा था, यह समाचार सुनकर मैं निराश हुआ कि स्वामी जी वीमार हैं, उनसे बिला नहीं जा सकता और वे अपने कलकत्ते वाले घर में हैं, मैंने भगिनी निवेदिता के निवा स्थान का पता ल अतेव उससे तुमारा मेल ना बैठे, इसे मैं समझ सकता हूँ, फिर एक बार उनसे मेरी भेंट पैस्तन जी पाजशा के घर हुई थी, वे पैस्तन जी की व्रद्धा माता को उबदेश दे रही थी, इतने में मैं उनके घर जा पहुँचा था, अतेव मैंने उनके बीच द एक भाग मैं दक्षन अफ्रीका के काम के सिलसले में कलकत्ता में रहने वाले नेताओं से मिलने में बिताता था, और दूसरा भाग कलकत्ते की धार्मिक संस्थाएं और दूसरी सारवजनिक संस्थाएं देखने में बिताता था, एक दिन बोहर युद्ध में हिंदुस्तान शुश्रुशा दल ने जो काम किया था उस पर डॉक्टर मलिक के सवापतित्व में मैंने भाशन किया। इंग्लिश मैन के साथ मेरी पहचान इस समय भी बहुत सहायक सिद्ध हुई। मिस्टर सैंडर्स उन दिनों बीमार थे पर उनकी मदद तो सन 1896 में जितनी मिली थी उतनी ही इस समय भी मिली। यह भाशन गोखले को पसंद आया। और जब डॉक्टर रॉय ने मेरे भाशन की प्रशंसा की तो वे बहुत खुश हुए थे। यह गोखले की छाया में रहने से बंगाल में मेरा काम बहुत सरल हो गया था। बंगाल के अगरगन्य कुटुम्बो की जानकारी मुझे सहज ही मिल गई और बंगाल के साथ मेरा निकट संबंध जुड़ गया। इस चिर इस्मरणी महीने के बहुत से संस्मरण मुझे छोड़ देने पड़ेंगे। उनका उच्साह और वहां के पुरुषों की सुस्ती देख कर मैंने महीलाओं के लिए अनुराग और पुरुषों के लिए दुख अनुभव किया। जिस समय मैंने यह अनुभव किया कि जिस तरह बंबई हिंदुस्तान नहीं है उसी तरह रंगून ब्रम्ब प्रदेश नहीं है और जिस प्रकार हम हिंदुस्तान में अंग्रेज व्यापारियों के कमिशन एजेंट या दलाल बने हुए हैं। उसी तरह ब्रम्ब प्रदेश में हमने अंग्रेजों के साथ मिलकर ब्रम्ब देश वाशियों को कमिशन एजेंट बनाया है। मैंने गोखले के सामने अपना यह विचार रखा। उन्होंने पहले तो उसे हस कर उड़ा दिया। पर जब मैंने इस यात्रा के विशय में अपनी आशाओं का वर्नन किया तो उन्होंने प्रसन्नता पूरवक मेरी योजना को स्विकृति दे दी। बारा आने में किर्मिच का एक थैला लिया। और बंदर के पास के एक गाउं छाया की उन्होंन का एक ओवर्कोट बनवाया। थैले में या ओवर्कोट, तौलिया, कोड़ता और धोती थी। ओड़ने को एक कंबल था। इसके अलावा एक लोटा भी साथ में रख लिया था। इतना सामान लेकर मैं निकला। गोखले और डॉक्टर राय मुझे स्टेशन तक पहुँचाने आये। मैंने दोनों से ना आने की बिंती की, पर दोनों ने आने का अपना अग्रह न छोड़ा। गोखले बोले, तुम पहले दरजे में जाते तो शायद मैं ना चलता, पर अब तो मुझे चलना ही पड़ेगा। प्लेटफॉर्म पर जाते समय गोखले को किसी ने नहीं रोका। उन्होंने अपनी रेश्मी पगड़ी बांधी और धोती तथा कोट पहना। डॉक्टर रॉय ने बंगाली पोशाक पहनी थी, इसलिए टिकट बाबू ने पहले तो उन्हें अंदर जाने से रोका, पर जब गोखले ने कहा मेरे मित्र हैं, तो डॉक्टर रॉय भी दाखिल हुए। इस तरह दोनों ने मुझे बिदा किया। या यात्रा कलकते से राजकोट तक की थी, इसमें काशी, आग्रा, जैपुर, पालनपुर और राजकोट जाना था। इतना देखने के बाद अधिक समय कहीं देना संभव नहीं था, हर जगा मैं एक-एक दिन रहा था। पालनपुर के सिवा सब जगा मैं धर्मशाला में अथवा यात्रियों की तरहां पंडों के घर ठहरा। जैसा कि मुझे याद है, इतनी यात्रा में गाड़ी भाड़े के सहित मेरे कुल 31 रुपए खर्च हुए थे। तीसरे दर्जे की यात्रा में भी मैं अकसर डाग गाड़ी छोड़ देता था, क्योंकि मैं जानता था कि उसमें अधिक भीड होती है। उसका किराया भी सवारी गाड़ी के तीसरे दर्जे के किराये से अधिक होता था, या एक अरचन तो थी ही। तीसरे दर्जे के डिब्बो में गंदिगी और पाखानों की बुरी हालत तो जैसी आज है, वैसी ही उस समय भी थी। आज चायद थोड़ा सुधार हो तो अलग बात है, पर पहले और तीसरे दर्जे के बीच सुभीतों का फर्क मुझे किराये के फर्क से कहीं जादा जान पड़ा। तीसरे दर्जे के यात्री भेड़ बकरी समझे जाते हैं और सुभीते के नाम पर उनको भेड़ बकरियों के से डब्बे मिलते हैं। यूरोप में तो मैंने तीसरे ही दर्जे में यात्रा की थी, अनुभव की दृष्टी से एक बार पहले दर्जे में भी यात्रा की थी, वहां मैंने पहले और तीसरे दर्जे के बीच यहां के जैसा फर्क नहीं देखा. दक्षुर अफरीका में तीसरे दर्जे के यात्री अधिकतर हपशी ही होते हैं, लेकिन वहां के तीसरे दर्जे में भी यहां के तीसरे दर्जे से अधिक सुविधायन थी. कुछ प्रदेशों में तो वहां तीसरे दर्जे में सोने की सुविधा भी रहती है और बैठके गद्धीदार होती है हर खंड में बैठने वाले यात्रियों की संख्या की मर्यादा को ध्यान में रखा जाता है यहां तो तीसरे दर्जे में संख्या की मर्यादा पाले जाने का मुझे कोई अनुभव ही नहीं है। पास में बैठे हुए आदमी की सुख सुविधा का विचार ना करना और गंदी बोली बोलना। यह तो सार्वतरिक अनुभव है। तीसरे दर्जे की यात्रा के अपने 1902 के अनुभव में और 1915 और 1919 तक के मेरे अनुभव, दूसरी बार के ऐसे ही अखंड अनुभव में मैंने बहुत अंतर नहीं पाया। इस महाव्याधि का एक ही उपाय मेरी समझ में आया है और वह ये कि शिक्षित समाज को तीसरे दर्जे में ही यात्रा करनी चाहिए और लोगों की आदतें सुधारने का प्रयत्न करना चाहिए। इसके अलावा रेलवे विबाग के अधिकारियों को शिकायत करके परिशान कर डलना चाहिए अपने लिए कोई सुविधा प्राप्त करने या प्राप्त सुविधा की रक्षा करने के लिए घूस रिश्वत नहीं देना चाहिए और उनके एक भी गयर कानूनी विवहार को बरदाश्ट नहीं करना चाहिए. मेरा या अनुभव है कि ऐसा करने से बहुत कुछ सुधार हो सकता है. अपनी बीमारी के कारण मुझे सन 1920 से तीसरे दर्जे की यात्रा लगभग बंद कर देनी पड़ी है. इसका दुख और लज्जा मुझे सदा बनी रहती है. और वह भी ऐ ऐसे अफसर पर बंद करनी पड़ी जब तीसरे दर्जे के यात्रियों की तकलीफों को दूर करने का काम कुछ ठिकाने लग रहा था. रेलो और जहाजों में गरीब यात्रियों को भोगने पड़ते कष्टों में होने वाली व्रध्धी, व्यापार के निमित से विदेशी व्यापार को सरकार की ओर से दी जाने वाली अनुचित सुविधाएं, आदी बातें, इस समय हमारे लोग जीवन की बिलकूल अलग और महत्व की समस्या बन गई हैं. अगर इसे हल करने में एक दो चतुर और लगन वाले सज्जन अपना पूरा समय लगा दें, तो अधिक न कहां ही उतरना था, कई ब्रामणों ने मुझे घेर लिया, उनमें से जो मुझे थोड़ा सुघड़ और सज्जन लगा, उसका घर मैंने पसंद किया, मेरा चुनाओ अच्छा सिद्ध हुआ, ब्रामण के आंगन में गाय बंधी थी, उपर एक कमरा था, उसमें मुझे ठैरा मैं विधी पूर्वा गंगास नान करना चाहता था, पंडे ने सब तयारी की, मैंने उससे कह रखा था कि मैं सवा रुपय से अधिक दश्णा नहीं दूँगा, अतेव उसी के लायक तयारी वख करे, पंडे ने बिना जगड़े के मेरी बिंती स्विकार कर ली, वह बोला, ह भग बारा बजे इससे फुर्सत पाकर मैं काशी विश्वनात के दर्शन करने गया, वहां जो कुछ देखा, उससे मुझे दुख ही हुआ, सन 1901 में जब मैं बंबई में वकालत करता था, तब एक बार प्राठना समाज के मंदिर में काशी की यात्रा विशय पर व्याख्या सुना था, अतेव थोड़ी निराशा के लिए तो मैं पहले से तयार था, पर वास्तव में जो निराशा हुई, वह अपेक्षा से अधिक थी, संकरी फिसलन वाली गली में से होकर जाना था, शान्ती का नाम भी नहीं था, मक्यों की भिनविनाहट और यात्रियों और दुका से पाना होगा, अवश ही मैंने ऐसी श्रद्धालू बेहनों को भी देखा, जिने इस बात का बिल्कुल पता ना था कि उनके आसपास क्या हो रहा है, वे केवल अपने ध्यान में ही निमग्र थी, पर इसे प्रबंदकों का पुरुशार्थ नहीं माना जा सकता, काशी विश सांदारों का बाजार देखा, जिसमें नए से नए धंकी मिठाईयां और खिलोने बिकते थे, मंदिर में पहुँचने पर दरवाजे के सामने बदबुदार सड़े हुए फूल मिले, अंदर बढ़िया संग मरमर का फर्श था, पर किसी अंधशत दालू ने उसे रुपियो से जुड़वा कर खराब कर दिया था, और रुपियों में मैल भर गया था, मैं ग्यानवापी के समीब गया, वहां मैंने ईश्वर को खोजा, पर वह न मिला, इससे मैं मन ही मन चुब्द हो रहा था, ग्यानवापी के आसपास भी गंदिगी देखी, दक्षिना के रूप मे कुछ चढ़ाने की श्रद्धा नहीं थी, इसलिए मैंने सचमुछी एक पाई चढ़ाई, जिससे पुजारी पंडाजी तमतमा उठे, उन्होंने पाई फेंक दी, दो-चार गालियां देकर बोले, तू यो अपमान करेगा तो नरक में पड़ेगा, मैं शान्त रहा, मैंने क पाई लेकर चल दिया, मैंने माना कि महाराज ने पाई खोई और मैंने बचाई, पर महाराज पाई खोने वाले नहीं थे, उन्होंने मुझे वापस बुलाया और कहा, अच्छा धर दे, मैं तेरे जैसा नहीं होना चाहता, मैं ना लूँ तो तेरा बुरा हो, मैंने दर्शन करने वाले लोग मुझे दर्शन क्यों करने देते, महात्मा के दुख तो मेरे जैसे महात्मा ही जानते हैं, अलबत्ता गंदगी और कोलाहल तो मैंने पहले के जैसा ही पाया, किसी को भगवान की दया के विशय में शंका हो, तो उसे ऐसे तीर्थ क्षेत्र देखने चाहीं, वह महायोगी अपने नाम पर कितना ढोंग, अधर्म, पाखंड, इत्यादी सहन करता है, उसने तो कह रखा है, ये यथा मान, प्रपध्यनते, तांस, तथै, भजाम, म्याम, अर्थात, जैसी करनी, वैसी भरनी, कर्म को मिथ्या कौन कर सकता है, फिर भगवान को बी हाल ही बीमारी से उठी है, मैंने अपना नाम भेजा, मैं तुरंत आई, मुझे तो दर्शन ही करने थे, अतेव मैंने कहा, मुझे आपके दुरूबल स्वास्त का पता है, मैं तो सिर्फ आपके दर्शन करने आया हूँ, दुरूबल स्वास्त के रहते भी आपने मुझे मिल गोखले की बड़ी इच्छा थी कि मैं बंबई में बस जाऊं। वहां बरिष्टर का धंदा करूं और उनके साथ सार्वजनिक सेवा में हाथ बटाऊं। उस समय सार्वजनिक सेवा का मतलब था कॉंग्रेस की सेवा। उनके द्वारा स्थापिच संस्था का मुख्य कार्य कॉंग्रेस की विवस्था चलाना था। मेरी भी यही इच्छा थी पर काम मिलने के बारे में मुझे आत्म विश्वास न था। पिछले अनुभवों की मावजी दवे थे। उन्होंने मुझे तीन मुकदमे सौंपे। दो अपीलें काठियावाड के जुडिशियल असिस्टेंट के सम्मुक थी और एक इप्तिदाई मुकदमा जामनगर में था। यह मुकदमा महत्वपून था। मैंने इस मुकदमे की जोखिम उठाने से आना जारी ठीक की थी। यहां के कानून का तो मुझे बहुत ग्यान नहीं था। केवल राम दवे ने मुझे इस विशाय में पूरी तरह तयार कर दिया था। मेरे दक्षिन अफ्रीका जाने से पहले के मित्र मुझे कहा करते थे कि सर फिरोष शाह मेहता को कानून चहादत जमान था ही। मुकदमे में हम विजय हुए। इससे मुझे में कुछ विश्वास पैदा हुआ। उक्त दो अपीलों के बारे में तो मुझे शुरू से कोई डर ना था। इससे मुझे लगा कि यदि बंबई जाऊं तो वहां भी वकालत करने में कोई दिक्कत न होगी। इस जहां वे महाशे जाते थे वहां वकीलों और मुझे जाना होता था। वकील का महनताना जितना केंद्री स्थान पर होता था। उससे अधिक बाहर होता था। इसलिए मुझे मुझे को सहज ही दुगना खर्श पर जाता था। पर जज़ इसका बिलकुल विचार ना करता था इस अपील की सुनवाई वेरावल में होने वाली थी वहाँ उन दिनों बड़े जोर का प्लेग था मुझे याद है कि रोज के पचास केस होते थे वहाँ की आबादी साड़े पांच हजार के लगबग थी गाउं प्राया खाली हो गया था मैं वहाँ की निर्जन धर मुझाला में टिका था वह गाउं से कुछ दूर थी पर बेचारे मुझे क्या करते यदि वे गरीब होते तो एक भगवान ही उनका मालिक था मेरे नाम वकील मित्रों का तार आया था कि मैं साहब से प्राठना करूं की प्लेग के कारण वे अपना मुकाम बदल दें प्राठना करने पर साहब ने मुझसे पूछा आपको कुछ डर लगता है मैंने कहा सवाल मेरे डरने का नहीं है मैं मानता हूं कि मैं अपना प्रबंद कर लूँगा पर मुवकिलों का क्या होगा साहब बोले प्लेग ने तो हिंदुस्तान में घर कर लिया है उससे क्या डरना वेरावल की हवा कैसी सुन्दर है लोगों को इस तरह बाहर रहना चाहिए साहब गाउं से दूर समुद्र किनारे एक महल नुमा तंबू में रहते थे अब इस फिलोसिफी के आगे मेरी क्या चलती साहब ने सरिष्टेदार से कहा मिस्टर गांधी की बात को ध्यान में रखिए और अगर वकिलों तथा मुवकिलों को बहुत असुविधा होती हो तो मुझे बतलाईए इसमें साहब ने तो शुद धुभाव से अपनी समझ के अनुसार ठीक ही किया पर उन्हें कंगाल हिंदुस्तान की मुश्किलों का अंदाजा कैसे हो सकता था वे बेचारे हिंदुस्तान की आवश्चक्ताओं भली बुरी आदतों और रीती रवाजों को क्यों कर समझ सकते थे जिसे गिन्यों में गिंती करने की आदत हो उसे पाईउं में हिसाब लगाने को कहिए तो वा जट से हिसाब कैसे कर सकेगा अत्यंत शुभ हे तो रखते हुए भी जिस तरह हाथी चीटी के लिए विचार करने में असमर्थ होता है उसी तरह हाती की आवशक्ता वाला अंग्रेज, चीटी की आवशक्ता वाले भारती के लिए विचार करने या नियम बनाने में असमर्थ ही होगा अब मूल विशय पर आता हूँ उपर बताया नुस्वार सफिलता मिलने के बाद भी मैं कुछ समय के लिए राजगोट में ही रहने की सोच रहा था इतने में एक दिन केवल राम मेरे पास आये और बोले गांधी तुमको यहां रहने नहीं दिया जाएगा, तुम्हें तो वंबई ही जाना होगा लेकिन वहां मुझे पूछेगा कौन, क्या मेरा खर्च आप चलाएंगे हाँ हाँ मैं तुम्हारा खर्च चलाऊंगा, तुम्हें बड़े बैरिस्टर की तरह कभी कभी यहां ले आया करूंगा और लिखा पढ़ी वगारा का काम तुमको वहां भेजता रहूंगा बैरिस्टरों को छोटा बड़ा बनाना तो हम वकीलों का ही काम है ना तुमने अपनी योग्यता का प्रमारतो जाम नगर और विरावल में ही दे दिया है इसलिए मैं निश्चिन तूँ तुम सारवजनिक काम के लिए सिर्जे गए हो तुम्हें हम काठियावार में दफन न होने देंगे कव कबरवाना होते हो निटाल से मेरे कुछ पैसे आने बाकी हैं उनके आने पर चला जाऊंगा पैसे एक दो हफतों में आ गए और मैं बंबई पहुंचा पेइन, गिलबर्ड और सयानी के दफतर में चैंबर किराय पर लिए और मुझे लगा कि अब मैं बंबई में इस्थिर हो गया 22. धर्म संकट मैंने जैसे दफतर किराय पर लिया वैसे ही गिरगाओं में घर भी लिया पर इश्वर ने मुझे स्थिर न होने दिया घर लिये अधिक दिन नहीं हुए थे कि इतने में में मेरा दूसरा लड़का बीमार हो गया उसे काल जोर ने जकड लिया जोर उतरता ना था बेचैनी भी थी फिर रात में सन्निपात के लक्षन भी दिखाई पड़े इस बीमारी के पहले बचपन में उसे चेचक भी बहुत जोर की निकल चुकी थी मैंने डॉक्टर की सलाह ली उन्होंने कहा इसके लिए दवा बहुत कम उप्योगी होगी इसे तो अंडे और मुर्गी का शोरवा देने की ज़रूरत है मनिलाल की उमर दस साल की थी उससे मैं क्या पूछता अभिभावक होने के नाते निर्ने तो मुझी को करना था डॉक्टर एक बहुत भले पार्सी थे मैंने कहा डॉक्टर हम सब अन्नाहारी है मेरी इच्छा अपने लड़के को इन दो में से एक भी चीज़ देने की नहीं है कोई उपाए नहीं बताईएगा डॉक्टर बोले आपके लड़के के पराण संकट में है दूद और पानी मिला कर दिया जा सकता है पर इससे उसे पूरा पोशन नहीं मिल सकेगा जैसा कि आप जानते हैं मैं बहुतेरे हिंदू कुटुम्बों में जाता हूँ पर दवा के नाम पर तो हम उन्हें जो चीज़ देन वे ले लेते हैं और वो जो चाहता उसे करने देता यहां तो मुझे ही इस बालक के बारे में निर्णा करना है मेरा खयाल है कि मनुश्य के धर्म की परीक्षा ऐसे ही समय पर होती है सही हो या गलत पर मैंने यह धर्म मान है कि मनुश्यों को मानसाधी न खाना चाहिए जीवन के साधनों की भी सीमा होती है कुछ बातें ऐसी हैं जो जीने के लिए भी हमें नहीं करनी चाहिए मेरे धर्म की मर्यादा मुझे अपने लिए और अपने परिवार वालों के लिए ऐसे समय भी मात सित्यादी का उप्योग करने से रोकती है इसलिए मुझे वा जोकिम उठानी ही होगी जिसकी आप कलपना करते हैं पर आप से मैं एक चीज मांग लेता हूँ आपका उपचार तो मैं नहीं करूँगा किन्तु मुझे इस बच्चे की छाती, नारी, इत्यादी देखना नहीं आती मुझे पानी के उपचारों का थोड़ा ज्यान है, मैं उन उपचारों को आजमाना चाहता हूँ पर यदि आप बीच-बीच में मनिलाल की तब्यत देखने आते रहेंगे और उसके शरीर में होने वाले फेर फारों की जानकारी मुझे देते रहेंगे तो मैं आपका उपकार मानूँगा सज्जन डॉक्टर ने मेरी कठिनाई समझ ली और मेरी प्राठना के अनुसार मनिलाल को देखने आना कबूल कर लिया यद्यपी मनिलाल स्वयम निर्ने करने की स्थिती में नहीं था फिर भी मैंने उसे डॉक्टर के साथ हुई चर्चा सुना दी और उससे कहा कि वह अपनी राय बताए आप खुशी से पानी के उपकार कीजिए मुझे ना शोर्बा पीना है ना अंडे खाने है इस कथन से मैं खुश हुआ यद्यपी मैं समझता था कि मैंने उसे ये दोनों चीजें खिलाई होती तो वह खा भी लेता मैं लूई कुने के उपचार जानता था उसके प्रयोग भी मैंने किये थे मैं ये भी जानता था कि बीमारी में उपवास का बड़ा स्थान है मैंने मरिलाल को कुने की रीती से कटी सनान कराना शुरू किया मैं उसे तीन मिनट से ज़ादा टब में नहीं रखता था तीन दिन तक उसे केवल पानी मिलाए हुए संतरे के रस पर रखा बुखार उतरता ना था रात भर अंट संट बगता था ताकमान 104 डिगरी तक जाता था मैं घबराया यदि बालक को खो बैठा तो दुनिया मुझे क्या कहेगी बड़े भाई क्या कहेंगे दूसरे डॉक्टर को क्यों न बुलाये जाए वैद को क्यों न बुलाये जाए अपनी ज्यान हिन बुद्धी लड़ाने का माता पिता को क्या धिकार है एक ओर ऐसे विचार आते थे तो दूसरी ओर इस तरह के विचार भी आते थे हे जीव तू जो अपने लिए करता वही लड़के के लिए भी करे तो परमेश्वर का शंतोश होगा तुझे पानी के उपचार पर शद्धा है दवा पर नहीं डॉक्टर रोगी को प्राणदार नहीं देता वह भी तो प्रयोग ही करता है जीवन की डोड तो एक इश्वर के हाथ में है इश्वर का नाम लेकर उस पर शद्धा रख तु अपना मार्ग मत छोड़ मन में इस तरह का मन्थन चल रहा था रात पड़ी मैं मनिलाल को बगल में लेकर सोया था मैंने उसे भिगो कर निचोडी हुई चादर में लपेटने का निश्चे किया उसे ठंडे पानी में भिगोया निचोड़ा उसमें सिर से पैड तक लपेट दिया उपर से दो कंबल उढ़ा दिये सर पर गीला तौलिया रखा बुखार से शरीट तवे की तरह तप रहा था और बिलकुल सूखा था पसीना आता ना था मैं बहुत ठक गया था मनिलाल को उसकी मा के जिम्मे करके मैं आधे घंटे के लिए चौपाटी पर चला गया थोड़ी हवा खाकर ताजा होने और शांती प्राप्ती के लिए रात के करीब दस बजे होंगे लोगों का आना जाना कम हो गया था मुझे बहुत कम होश था मैं विचार सागर में गोते लगा रहा था ए इश्वर इस धर्म संकट में तू मेरी लाज रखना राम राम की रटन तो मूँव में थी ही थोड़े चक्कर लगा कर धड़कती छाती से वापस आया घर में पैर रखते ही मरिलाल ने मुझे पुकारा बाबू आप आगे हाँ भाई मुझे अब इसमें से निकालिये न मैं जला जा रहा हूँ क्यों क्या पसीना चूट रहा है मैं तो भीग गया हूँ अब मुझे निकालिये न बाबू जी मैंने मरिलाल का माता देखा माते पर पसीने की बूंदे दिखाई दी बुखार कम हो रहा था मैंने ईश्वर का आभार माना मनिलाल अब तुम्हारा बुखार चला जाएगा अभी थोड़ा और पसीना नहीं आने दोगे नहीं बाबू अब तो मुझे निकाल लीजिए फिर दुबारा और लपेट ना हो तो लपेट दीजिएगा मुझे धीरा जा गया था इसलिए उसे बातों में उलजा कर कुछ मिनट और निकाल दी उसके माथे से पसीने की धाराएं बह चली मैंने चादर खोली शरीर पोचा और बाब बेटे साथ सो गए दोनों ने गहरी नींद दी सवेरे मनिलाल का वुखार हलका हो गया था दूद और पानी तथा फलों के रस पर वह चालीज दिन रहा मैं निर्भय हो चुका था जवर हठीला था पर वश में आ गया था आज मेरे सब लड़कों में मनिलाल का शरीर सबसे अधिक सशक्त है मनिलाल का निरोग होना राम की देन है अथवा पानी के उप्चार की अल पाहार की और साल संभाल की इसका निर्णे कौन कर सकता है सब अपनी अपनी श्रद्धा के अनुसार जैसा चाहें करें मैंने तो ये जाना कि ईश्वर ने मेरी लाज रखी और आज भी मैं यही मानता हूँ